हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास 12th का अगला One Shot, जिसका नाम है प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन। ठीक है, तो आज हम लोग inverse trigonometric function का One Shot कंप्लीट करने वाले हैं। एक ही लेक्चर में पूरा चैप्टर रिवाइज करने वाले हैं। बहुत प्यारा चैप्टर है, बहुत आसान चैप्टर हो गया है पिछले और कंपैरिजन में। अगर पिछले एक दो साल और देखे जाएं तो काफ़ी सिलेबस कम हुआ। जब अपने चाहे किसी भी बोर्ड की बात कर लें तो मैक्सिमम इतना सिलेबस कम हो गया है कि अब चैप्टर जो हम लोगों के पास इस बार जो एग्जाम में पेपर आपके पास आने वाला है उसमें क्वेश्चन बहुत लिमिटेड आने वाले हैं और बहुत थोड़ा सा आसान भी हो गया है। लेकिन अभी भी अच्छे लेवल के क्वेश्चन अभी भी अपने एग्जाम में आने के चांसेस हैं, जो अभी बुक में हमें दिए भी गए और सिलेबस में भी है, तो उनकी अच्छे से हम आज प्रैक्टिस करेंगे। दो ही एक्सरसाइज है हमारे पास, 2.1 है और 2.2 है। संबंध एवं फलन का सभी लोगों ने One Shot मैक्सिमम देख लिया होगा कि संबंध एवं फलन क्या है, और उसमें भी हमने प्रतिलोम फलन के बारे में सीखा था, व्युत्क्रमणीय फलन के बारे में सीखा था। ठीक, आज हमें प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों के बारे में पढ़ना है। जो त्रिकोणमिति फलन होते हैं, छह अनुपात हमने त्रिकोणमिति अनुपात पढ़े हुए हैं, sine, cos, tan, cot, sec, cosec. इन्हीं का inverse function जब होता है, इन्हीं को जब हम प्रतिलोम में कन्वर्ट कर लेते हैं तो इनके बारे में जो हमारे पास अध्ययन है उसी की आज हम चर्चा करेंगे। ठीक है, तो बेसिकली हमारे पास दो एक्सरसाइज है, जैसा कि मैंने बताया, हमारे पास 2.1 है और 2.2 है। 2.1 बहुत आसान सी एक्सरसाइज है, इससे मैक्सिमम जो चांसेस होगा एक या दो मार्क्स का क्वेश्चन बनेगा, इससे ऊपर का कोई क्वेश्चन नहीं बनने वाला 2.1 से। स्टार्टिंग के एक आधे घंटे के अंदर ही ये हमारे पास एक्सरसाइज खत्म हो जाएगी। सारे क्वेश्चन किसी भी टाइप का क्वेश्चन बनेगा, तुम आराम से करके आओगे, एक या दो मार्क्स से ऊपर का क्वेश्चन नहीं आएगा। इससे 2.2 से अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, या विविध उदाहरण के जो क्वेश्चन है या विविध एक्सरसाइज में क्वेश्चन दिए गए वो भी हम करेंगे इसके बाद, 2.2 के बाद मिक्स रूप से करेंगे, कभी इधर का क्वेश्चन कभी उधर का क्वेश्चन, लेकिन आपको पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आ जाएगा। इससे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं 2.2 से। ठीक है, तो बिना किसी देरी के हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपने लेक्चर को। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और पूरा चैप्टर मन से आप देख लेना एक बार लेक्चर को, आपको पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, ये गारंटी मेरी है। ठीक है, कुछ भी नहीं छूटेगा, कुछ भी ऐसा नहीं लगेगा कि इस टाइप का क्वेश्चन हुआ तो क्या करना, वो सारे क्वेश्चन तुम्हें अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। मैं स्टार्ट करता हूं बिना किसी देरी के। 2.1 जो हमारे पास एक्सरसाइज है वो एक ही चीज पर पूरी टिकी है। मैक्सिमम जो हमारे पास है एक ही प्रकार के फार्मूले। सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो इसमें हमें याद रखने वाली है वो है प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों के प्रांत व परिसर। उसमें भी प्रांत तो छोड़ दो, प्रांत मतलब डोमेन, प्रांत तो वो भी तुम्हें अगर नहीं याद होगा, मतलब थोड़ा सा अगर उसमें कंफ्यूजन भी तो भी काम चल जाए। क्वेश्चन जो ज्यादा बनते हैं वो इसके परिसर पर बनते हैं, रेंज पर। तो प्रांत और परिसर इसका क्या होना चाहिए तुम्हें याद होना चाहिए कि जो हमारे पास inverse trigonometric function है, कौन से, sine inverse x, cos inverse x, tan inverse x, cot inverse x, sec inverse x और कॉसेक inverse एक्स, इनकी रेंज क्या होती है, परिसर क्या होती है। छोटी सी ट्रिक है, मैं बता देता हूं जितना आसानी से आपको समझ में आ जाए, ताकि कोई दिक्कत ना रहे। मैं जितना इसको आसान कर सकता हूं, इसको याद करने का आसान तरीका मैं थोड़ा सा बता देता हूं, जिससे एक बार आपको याद हो जाए। बाकी आपको याद करना ही पड़ेगा, उसका कोई ऑप्शन नहीं है। ये टेबल हमें पता होनी चाहिए।
प्रांत भी पता होने चाहिए, मतलब प्रांत भी आप याद कर लेना, परिसर तो भूलना ही नहीं, इसमें तो कोई चांस ही नहीं, क्योंकि इसी पर पूरा क्वेश्चन आधारित है, इसी पर एक्सरसाइज हमारे पास आधारित है। सबसे पहले ये बात समझो, जैसे जो हमारे पास ये है साइन, टेन और सेक, साइन टेक और सेक की बात कर लें, sine, sine inverse, tan inverse और जो हमारे पास सेक inverse है, इन तीन की बात करो। जो हमारे पास है साइन, पहले इन्हीं तीन की बात कर लेते हैं, साइन, टेन और सेक, ठीक, एक, तीन और पांच, यही तो मैं दिख रहा है, पहला, तीसरा और पांचवा, पहला, तीसरा, पांचवा, हाँ यही दिख रहा है, पांचवा नहीं ये छठा ले लो, सेक नहीं कॉसेक। साइन, टेन और कॉसेक की अगर हम बात करें, साइन, टेन और कॉसेक की, इन तीन की बात करें तो इनका पैटर्न सेम टाइप का, इसलिए मैंने एक साथ लिया, साइन, टेन और कॉसेक। इसमें क्या है, इनकी जो हमारे पास रेंज होती है, इनका जो परिसर होती है वो हमारे पास कैसी रहती है सर, ये हमारे पास रहती है पाई बाई टू से, मतलब माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। तीनों में देखो यही रेंज है, चाहे आप साइन की रेंज देखो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू है, चाहे टेन की देखो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू है, चाहे आप कॉसेक की देखो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू है। सिर्फ टेन और कॉसेक में ये चेंज आ गया, इसमें छोटा ब्रैकेट लगा, क्यों? क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि अगर हम टेन पाई बाई टू निकालें तो टेन पाई बाई टू जो होता है टेन नाइनटी होता है, और टेन नाइनटी पे वैल्यू क्या होती है, इनफाइनाइट होती है। वैल्यू कैसी होती है, अनंत, मतलब वैल्यू वहां पर नहीं ज्ञात की जा सकती है, इसलिए पाई बाई टू को छोड़ दिया गया, चाहे माइनस पाई बाई टू हो चाहे प्लस पाई बाई टू हो, दोनों वैल्यू नहीं ली गई है उस रेंज में, क्योंकि हमें पता है टेन पाई बाई टू पे वैल्यू इनफाइनाइट होती है, और जहां पर परिभाषित नहीं होता फलन वहां पर हम क्या करते हैं, छोटा ब्रैकेट यूज करते हैं, सिंपल। बड़ा ब्रैकेट का मतलब क्या हुआ कि minus pi by two pi by two के बीच की वैल्यू और पाई बाई टू और माइनस पाई बाई टू भी सम्मिलित है, यही मतलब होता है। इसमें छोटा ब्रैकेट लगा मतलब सिर्फ बीच की वैल्यू सम्मिलित है, जो साइड वाली ये वैल्यू है ये नहीं सम्मिलित है, pi by two minus pi by two नहीं सम्मिलित। उसके पीछे कारण यही है कि टेन इनफाइनाइट, टेन नाइनटी इनफाइनाइट हो जाता है, इसलिए ये सिंपल हमारे पास क्या हो जाती है, यहां पर हम छोटा ब्रैकेट यूज करते हैं। सेम केस हमारे पास कॉसेक में हो जाता है कि कॉसेक जीरो की जो वैल्यू है वो इनफाइनाइट हो जाती है। आपको पता होगा कि कॉसेक जीरो डिग्री जो हमारे पास होता है वो हमारे पास इनफाइनाइट होता है। कॉसेक जीरो की वैल्यू क्या होता है, इनफाइनाइट होती है। अगर कॉसेक जीरो की वैल्यू, कॉसेक जीरो की वैल्यू इनफाइनाइट होती है तो सिंपल वहां पर पाई बाई टू से माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तो रहेगा, लेकिन उससे हम जीरो को क्या करते हैं, जीरो को हटा देते हैं। तो ये तीन एक पैटर्न पर चलते हैं, कौन से, साइन, टेन और कॉसेक। बाकी आपको ये तीन पता ही है, ये इनकी रेंज क्या है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, ठीक, यही चल रही है सभी की, याद रहेगा ना। इसमें बड़ा ब्रैकेट, इसमें छोटा ब्रैकेट, इसमें जीरो सम्मिलित नहीं करते, इसलिए हमने जीरो को माइनस कर दिया क्योंकि जीरो पे इनफाइनाइट हो जाता है। बचे कौन से आपके पास, दो, चार और पांच, यही तो बचे, दो, चार और पांच, ऐसे क्रम से याद रख सकते हो। कॉस inverse बचा आपके पास, चार मतलब कि हमारे पास सेक inverse बचा, और हमारे पास कौन बचा, कॉट inverse. कॉट पहले लिख लो, फिर सेक लिख लो, फिर कॉट inverse बचा, फिर सेक inverse बचा। अब ये तीन बचे, इन सबकी रेंज कौन सी होती है, जीरो से पाई।
इन सभी की रेंज जीरो से पाई के बीच होती है। फिर वही काम करना है, देखो कॉस का तो जीरो से पाई कोई दिक्कत नहीं, बड़े ब्रैकेट में है, जबकि कॉट में क्या होता है, ये छोटे ब्रैकेट में आ जाता है। क्यों? क्योंकि कॉट पाई पर वैल्यू इनफाइनाइट हो जाती है, कॉट जीरो पर वैल्यू इनफाइनाइट हो जाती है, इसलिए ये छोटे ब्रैकेट में आ गया। तो इसलिए ये तो जीरो से पाई, ये जीरो से पाई छोटे ब्रैकेट में, वहीं ये जीरो से पाई इसके साथ पाई बाई टू माइनस हो जाता है, क्योंकि सेक पाई बाई टू जो होता है वो भी हमारे पास इनफाइनाइट होता है, क्योंकि कॉस नाइनटी हमारे पास उधर जीरो होता है, तो यहां से सेक पाई जो हमारे पास होता है, सेक नाइनटी जो होता है वो हमारे पास क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। तो जीरो से पाई से हम क्या करते हैं, सेक वाला जो हमारे पास पाई बाई टू वाली वैल्यू है वो हम हटा देते हैं। ये बेसिक सी ट्रिक है, इससे आप इसी टेबल को याद रख सकते हो और ये टेबल इंपॉर्टेंट है, इसी प्रकार से टेबल तुम्हें पता होना चाहिए। तो इसकी रेंज तुम्हें याद रहेगी, कोई दिक्कत तो नहीं। इन तीन की चलती है पाई बाई टू से, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, इनकी चलती है जीरो से पाई, तीनों की। ये बड़े ब्रैकेट, ये छोटा ब्रैकेट, इससे पाई बाई टू कम, क्योंकि इनफाइनाइट, ये जो जहां पे जो हट रहा है वो इनफाइनाइट की वजह से हट रहा है और कोई कारण नहीं। ये हट रहा है यहां पे इनफाइनाइट का कारण और कोई कारण नहीं, ठीक है, याद रहेगा। अब इस पर अगर हम बात करें, एक तो ये हमें टेबल पता होना चाहिए, एक बेसिक चीज हमें और जो हमें पता होना चाहिए, जो फार्मूले की हम बात कर लें कि क्या क्या हमें फार्मूले इसमें और पता होने चाहिए। सिंपल सी बात अगर करें, ऐसे समझते हैं, जैसे क्वेश्चन हमारे पास कैसे इस रूप के दिए गए। अब समझो पहले क्या करना है। मान लो तुम्हारे पास अब हमसे क्वेश्चन कैसा बनता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास क्वेश्चन इसमें ऐसा बनता है, अभी तक हम पढ़ते थे, मान लो आपसे हम अगर ये पूछे साइन पाई बाई थ्री की वैल्यू क्या होती है, साइन पाई बाई थ्री का मतलब क्या होता है, साइन पाई बाई थ्री का मतलब होता है सर साइन सिक्सटी डिग्री, यही तो मतलब होता है। Sine pi by three sine sixty degree, sine sixty degree की वैल्यू होती है sir root three by two, यही तो होती है। अब अगर हम साइन को उस साइड भेज दें तो पाई बाई थ्री बराबर क्या हो जाएगा, साइन उस साइड चला गया तो ये क्या हो गया, sine inverse root three by two. तो हम ये कह सकते हैं ना कि sine inverse root three by two जो होता है, मतलब साइन में जो root three by two value होती है वो पाई बाई थ्री की होती है। तो यहां पर क्वेश्चन तुमसे कैसा फ्रेम करेगा, इस साइड वाली चीज देगा कि sine inverse root three by two किसके बराबर है, तो साइन में रूट थ्री बाई टू किसके बराबर होता है, पाई बाई थ्री के बराबर। ऐसे मान लो अगला क्वेश्चन अगर वो दे रहा है सेम पैटर्न का, ये तो पहला हो गया, ऐसे अगला क्वेश्चन दे रहा है, ये तो हमने इसके माध्यम से समझाया। क्वेश्चन कैसा डायरेक्टली आएगा, ऐसा कि आया sine inverse one by two equal to क्या होगा, तो आप क्या बताओगे कि सर साइन में वन बाई टू वैल्यू किसकी होती है, साइन में वन बाई टू वैल्यू जो होती है वो तीस डिग्री की होती है, तो पाई बटे छह आ गया। ये बात हमें टेबल याद होना चाहिए, वो टेबल हमें याद होगी, इतने टाइम से कर रहे हैं, नाइन टेंथ इलेवन 12th कर ही रहे हैं, तो वो टेबल तो याद होगी ना सभी को। Sine inverse one by two क्या हो जाएगा, पाई बाई सिक्स। ऐसे ही क्वेश्चन तुम्हारे पास आया cos inverse root three by two, तो आप क्या सोचोगे कि कॉस में root three by two value किसकी होती है, किसकी होती है root three by two, sir cos तीस डिग्री की होती है, मतलब ये भी क्या हो जाएगा पाई बटे छह। तो डायरेक्टली क्या लिखोगे, पाई बटे छह। समस्या कहां पर क्रिएट होती है, ये तो तुम डायरेक्टली लिखते चले गए। अगले मान लो अगला क्वेश्चन आया tan inverse pi by a, tan inverse वन, तो आप क्या पाओगे, टेन में वन किसकी वैल्यू होती है, पाई बाई फोर की, तो आपने पाई बाई फोर तुरंत यहां पर लिख दिया कि सर टेन में जो वन वैल्यू होती है वो पाई बाई फोर की होती है। समस्या यहां पर क्रिएट होती है जब आपसे क्वेश्चन आया कि साइन inverse के अंदर उसने माइनस की कोई वैल्यू दे दी कि माइनस का रूट तीन बट्टे दो, ये किसके बराबर होगा, या उसने कॉस के अंदर माइनस की वैल्यू दे दी कि माइनस का वन बाई टू है तो किसके बराबर होगा। प्लस में कोई समस्या नहीं है, प्लस की वैल्यू है डायरेक्ट तुम बता दोगे कि ये इसके बराबर है, इसके बराबर है, इसके बराबर। निगेटिव वैल्यू में दिक्कत होती है, उसके लिए डायरेक्ट फार्मूले हैं, तो डायरेक्ट फार्मूले याद रखोगे काम हो जाएगा अपना। आसान से फार्मूले, देखो मैं लिखता हूं, साइन inverse माइनस एक्स बराबर क्या होता है, फिर है कॉस inverse माइनस एक्स, फिर है हमारे पास टेन inverse माइनस एक्स, फिर है हमारे पास कॉट inverse माइनस एक्स, फिर है हमारे पास सेक inverse माइनस एक्स, और फिर है कॉसेक inverse माइनस एक्स। ठीक, छह फार्मूले हैं, सिंपल से हैं, आपको कुछ नहीं, ये तीन तो सेम होते हैं, जैसे मतलब अभी करते थे, जैसे ये आपको याद होगा sine minus theta minus sine theta, cos minus theta plus का कॉस थीटा हो जाता है, जो चौथे चतुर्थांश में होते थे, सेक और कॉस छोड़ के बाकी सब में माइनस बाहर आ जाता था। ऐसे यहां पर क्या होगा, साइन inverse के अंदर माइनस है तो डायरेक्ट माइनस बाहर, माइनस का साइन inverse एक्स, ठीक, सिंपल सा। कॉस के अंदर है तो नहीं, साइन टेन, टेन के अंदर माइनस बाहर, माइनस टेन inverse एक्स, ठीक, साइन के अंदर से बाहर, टेन के अंदर से बाहर, और किसके अंदर से बाहर, और सर हमारे पास कॉसेक के अंदर से तुरंत बाहर, माइनस का कॉसेक inverse एक्स, ठीक। कॉस में भी माइनस तो बाहर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, कॉस में भी माइनस तो बाहर आ जाएगा, माइनस का कॉस inverse एक्स, लेकिन इसमें पाई ऐड हो जाता है साथ में, पाई और ऐड हो जाएगा। कॉट में भी माइनस तो बाहर आ जाएगा कॉट inverse एक्स, लेकिन इसमें भी क्या होगा, पाई ऐड हो जाएगा। सेक में भी माइनस तो बाहर आ जाएगा सेक inverse एक्स, लेकिन इसमें पाई क्या होगा, ऐड हो जाएगा। बस ये फार्मूले याद रखने अपने को, इसी से पूरा अपनी एक्सरसाइज जो पहली है, इतने ही फार्मूले हैं, एक हमें ये रेंज पता है, एक हमें ये फार्मूले पता है, एक्सरसाइज पूरी सॉल्व हो गई। प्लस वाली वैल्यू है, डायरेक्ट आंसर आता है। बस ये याद रखना कि कॉस, कॉट और सेक में क्या होता है, ये पाई हमारे पास साथ में pi minus cos inverse x, pi minus cot inverse x, sec में pi minus sec inverse x, sine tan और कॉसेक में सीधा माइनस बाहर आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं, वो माइनस समझ लेता है। अब फॉर एग्जांपल ये है साइन inverse माइनस का रूट थ्री बाई टू, इसमें क्या होगा, माइनस बाहर आ जाएगा, तो माइनस अगर बाहर आ गया तो अंदर क्या बचा, minus sine inverse root three by two. अब आपको पता है कि रूट थ्री बाई टू किसकी वैल्यू होती है सर, साठ डिग्री की होती है, मतलब पाई बाई थ्री, माइनस के साथ पाई बाई थ्री आंसर हो गया, माइनस पाई बाई थ्री इसका राइट आंसर हो गया। अब कॉस में अगर माइनस का वन बाई टू है तो आपको पता है कि सर ये pi minus cos inverse x होता है, तो pi minus cos inverse x क्या लिखा है, one by two, one by two लिख दो, pi minus cos inverse x हो गया। अब आपको पता है कि यहां से हो जाएगा pi, cos inverse one by two की वैल्यू क्या होती है सर, ये हमारे पास होता है साठ डिग्री के बराबर, साठ डिग्री मतलब कि पाई बाई थ्री, तो pi minus pi by three मतलब कि ये आ जाएगा टू पाई बाई थ्री, तो टू पाई बाई थ्री इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। ठीक है, बात क्लियर? किसी को कोई डाउट तो नहीं यहां तक, कोई समस्या तो नहीं? बस ये फार्मूले याद रखोगे अपने को, कोई दिक्कत की बात नहीं, छोटी सी ट्रिक है, आराम से याद रहेंगे आपको। ठीक, अब ये क्वेश्चन दिए गए एक्सरसाइज में, सीधा हम एक्सरसाइज के क्वेश्चंस पे चलते हैं। यही सेम फॉर्मेट के क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? पहला क्वेश्चन है हमारे पास, मैं करता हूं साइन inverse माइनस का वन बाई टू। आपको पता है क्या करना है सर, साइन के साथ जब माइनस होता है तो माइनस बाहर आ जाता है, हमें फार्मूले में पता है कि डायरेक्ट माइनस बाहर आता है। और साइन में वन बाई टू वैल्यू होती है हमारे पास किसकी, तीस डिग्री की। साइन तीस की वन बाई टू होती है तो मतलब कि पाई बाई सिक्स, तो माइनस का pi by six is the right answer. ऐसे ही दूसरा क्वेश्चन आओ सर, दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कॉस inverse root three by two. अब आपको पता है कि कॉस में अंदर पॉजिटिव है तो फिर कोई दिक्कत नहीं, पॉजिटिव है डायरेक्ट आएगा। रूट थ्री बाई टू किसकी वैल्यू होती है सर, ये भी हमारे पास साठ डिग्री की वैल्यू होती है। कॉस रूट थ्री बाई टू किसकी, तीस डिग्री की वैल्यू होती है, तीस डिग्री की वैल्यू होती है तो पाई बाई सिक्स, तो ये सीधे पाई बाई सिक्स आ जाएगा। ठीक, तो यहां से डायरेक्टली क्या आ जाएगा, पाई बाई सिक्स। अब तीसरी आओ, तीसरी हमारे पास क्या है, कॉसेक, कॉसेक inverse टू। अब कॉसेक में भी पॉजिटिव वैल्यू है तो कोई दिक्कत नहीं। अब तुम्हें ये बस पता होना चाहिए कि कॉसेक में टू जो वैल्यू होती है वो किसकी होती है। सर कॉसेक में जो टू वैल्यू होती है वो तीस डिग्री की होती है, ये भी पाई बाई सिक्स आ जाएगा, सिंपल पाई बाई सिक्स आ जाएगा। आगे आओ, चौथा, चौथा क्या कह रहा है, टेन inverse माइनस का रूट थ्री। अब तुम्हें टेन में पता है कि टेन के अंदर अगर माइनस आता है तो माइनस सीधे बाहर आ जाता है, कुछ नहीं होता है, पता है ना, टेन के अंदर माइनस, माइनस सीधे बाहर, माइनस का टेन inverse रूट थ्री, ये बात हमें पता है। और टेन में हमारे पास रूट थ्री जो वैल्यू होती है वो हमारे पास किसकी वैल्यू होती है, टेन सिक्सटी डिग्री की। ठीक, क्योंकि हमारे पास होता है, हाँ टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है, सिक्सटी डिग्री मतलब कि पाई बाई थ्री, तो माइनस का पाई बाई थ्री, ये आपका आंसर हो जाएगा। पांचवा आओ, मैं सारे ही कर दे रहा हूं, आसान है, सारे कर लोगे तुम लोग भी। कॉस inverse माइनस का वन बाई टू, साथ साथ करते रहना, आसान है मान लिया। कॉस inverse माइनस लगा है कॉस के साथ तो बस याद रखना pi minus cos inverse x होगा पहले। अब कॉस में वन बाई टू वैल्यू किसकी होती है सर, कॉस में वन बाई टू जो वैल्यू होती है वो साठ डिग्री की होती है, तो पाई बाई थ्री, ये हो जाएगा टू पाई बाई थ्री। ठीक है ना, हम्म, पाई माइनस होता है ना कॉस में, पाई माइनस कॉस inverse. ठीक, अब आगे आओ छठा, छठा हमारे पास है tan inverse minus one. Tan में माइनस सीधा बाहर आ जाता है, माइनस टेन inverse वन, और वन वैल्यू होती है पाई बाई फोर की, तो माइनस पाई बाई फोर। ये आपके आंसर हो जाएंगे। आसान आसान से क्वेश्चन है, इसी फॉर्मेट के क्वेश्चन आते हैं और कुछ नहीं।
पहली एक्सरसाइज में सिर्फ यही फॉर्मेट के सारे क्वेश्चन दिए गए हैं, कभी माइनस का कोण होगा कभी प्लस का कोण होगा, इन्हीं को सॉल्व करने के दो। अब ये सिंगल सिंगल के, अलग अलग सारे सिंगल सिंगल के। आगे जो इसी में थोड़ा सा अच्छे क्वेश्चन करने की कोशिश करेगा, इसमें डबल जोड़ दिया, ये एक दो तीन हो गए, यहाँ पे दो हो गए, ये ग्यारहवां बारहवां नंबर क्वेश्चन है। करते हैं इसको भी, करना वैसे ही है सेम। आपको क्या करना है, अब इसमें तीन उसने लिख दिए, वैसे ही हमें सॉल्व करना है। अब टेन inverse वन की वैल्यू किस, किसकी होती है, tan inverse one pi by four की, प्लस कॉस के अंदर माइनस आ गया, तो कॉस के अंदर माइनस आने पर pi minus cos inverse x होता है, तो इसको पहले पाई में चेंज कर लिया, ठीक, क्योंकि कॉस के अंदर माइनस आने का मतलब है pi minus cos inverse x, x क्या है वन बाई टू, साइन के अंदर माइनस आने का कोई मतलब नहीं, माइनस सीधा बाहर, माइनस का साइन inverse वन बाई टू, ठीक। इसको भी अभी नहीं बदलो, इसको भी ऐसे ही रहने दो, अगली लाइन में सारे को बदल लेंगे, ठीक। ये हमने पहले क्या किया, जो माइनस थे उनको माइनस को पहले बाहर ले लिया, इसको भी बाहर ले लिया, इसको भी बाहर ले लिया। अब ये पता है कि पाई बाई फोर होता है plus pi minus cos inverse one by two, cos में वन बाई टू वैल्यू किसकी होती है सिक्सटी डिग्री की, पाई बाई थ्री आ जाएगा, माइनस वन बाई टू किसकी वैल्यू होती है, वन बाई टू वैल्यू होती है तीस डिग्री की, तीस डिग्री मतलब तीन छह अठारह पाई बाई सिक्स, ठीक। अब इनको कर लो, कैलकुलेट कर लो भाई, हम्म, पूरे का ले लेते सीधा, छह त्रिक अठारह, छह चौको चौबीस ले लो ना, चार छह चौबीस, तो सिक्स पाई प्लस का चौबीस पाई माइनस का तीन आठ त्रिक चौबीस माइनस का आठ पाई और माइनस का चार पाई, ठीक। कितना आ जाएगा ये, ये चौबीस और छह हो जाएगा तीस, और तीस से हमारे पास बारह माइनस हो जाएगा, कितना माइनस हो जाएगा, हाँ तीस से हमारे पास आठ चार बारह माइनस हो जाएगा, तो तीस से बारह माइनस मतलब अठारह, अठारह पाई बटे चौबीस, तो छह त्रिक अठारह, छह चौको चौबीस, three pi by four is the right answer. Calculate कर लेना, कहीं मिस्टेक लगे तो बता देना, three pi by four is the right answer, ठीक है, क्लियर। कोई समस्या तो नहीं भाई किसी को, कोई डाउट हो तो बताओ। ऐसे ही डायरेक्टली कैलकुलेट किया, यहाँ पे एलसीएम ले लेते, कुछ कट कटा तो रहा नहीं था तो सीधा एलसीएम ले लो, कोई दिक्कत नहीं, जो एलसीएम में आ रहा है वही आंसर है। इसको करते हैं cos inverse one by two, two sine inverse one by two, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब आपको पता है कि cos inverse one by two value किसकी होती है, sir cos inverse one by two value जो होती है वो साठ डिग्री की होती है, तो साठ डिग्री में हमारे पास pi by three plus two into into में कोई दिक्कत नहीं, sine inverse one by two, sine one by two मतलब कि हो गया साइन तीस डिग्री, साइन तीस डिग्री मतलब कि पाई बाई सिक्स, ठीक, इससे इसको काट दो, दो तीन छह, तो पाई बाई थ्री प्लस का पाई बाई थ्री, मतलब कि ये आ गया टू पाई बाई थ्री, तो टू पाई बाई थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। आसान से क्वेश्चन है, करना वैसे ही है, अगर प्लस के हैं तो कोई दिमाग नहीं लगाओ, डायरेक्ट जो वैल्यू होती है वो उसमें रखो। ये बस हमें सोचना है कि वन बाई टू कॉस में वैल्यू किसकी होती है, जैसे टेन में आ रहा है तो टेन में ये वैल्यू किसकी होती है, या कॉट में आ रहा है तो कॉट में ये वैल्यू किसकी होती है, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट तो नहीं भाई, किसी को कोई समस्या तो नहीं लग रही? आसान है इसलिए थोड़ा स्पीड में चल रहे हैं, और आसान है, रिवीजन भी है तो अच्छे से क्लियर हो रहा होगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है।
ठीक है, चलते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौदहवां नंबर एग्जाम्पल दिया हुआ है। एग्जाम्पल में क्या कह रहा है देखो, सेम पैटर्न का है। एग्जाम्पल में ये कह रहा है हमारे पास है tan inverse root three minus sec inverse minus का टू। टेन में रूट थ्री वैल्यू किसकी होती है सर? टेन में रूट थ्री वैल्यू जो होती है वो साठ डिग्री की होती है। साठ डिग्री मतलब कि पाई बाई थ्री, ठीक, माइनस, अब माइनस हमारे पास आ गया। आप पहले ऐसा करते हैं माइनस बाहर ले लो तब एक साथ करते हैं, जैसे टेन inverse रूट थ्री ऐसे रहने दो, टेन inverse रूट थ्री। अब सेक के अंदर जब माइनस आता है तो पाई बाहर आता है, याद है? सेक के अंदर माइनस बाहर आता है तो हमारे पास pi minus sec inverse x होता है, तो पाई क्या करोगे बाहर करोगे, तो पाई माइनस, ये माइनस लेकिन अंदर जाएगा तो इसको प्लस कर देगा, याद है ना, एक स्टेप लिख दे। अब ये माइनस लगा तो ब्रैकेट लगा लिया, pi minus sec inverse two, ठीक, pi minus sec inverse x हो गया। अब ये आ गया tan inverse root three minus का पाई, ये माइनस अंदर गया प्लस का सेक inverse टू। अब इसको कैलकुलेट कर लो, ये किसकी वैल्यू होती है सर? साठ डिग्री की pi by three minus pi. ये किसकी वैल्यू होती है? सेक, सेक में हमारे पास टू वैल्यू किसकी होती है? सेक में टू वैल्यू होती है सिक्सटी, सेक सिक्सटी मतलब पाई बाई थ्री ये भी आ जाएगा, ठीक। Pi by three, pi by three कितना हो जाएगा? Two pi by three minus का पाई कितना आ जाएगा? थ्री माइनस का पाई बाई थ्री आ जाएगा। तो माइनस पाई बाई थ्री कहीं ऑप्शन में दिख रहा है भाई? बी, तो बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका बी ऑप्शन राइट है। थोड़ा अच्छे से सॉल्व करने हैं ये क्वेश्चन, प्रॉपर इसी पैटर्न से चलेंगे कि आप पहले जो पॉजिटिव वाला है उसको तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब निगेटिव है तो पहले निगेटिव साइन बाहर लाओ, वो फार्मूले के अकॉर्डिंग आएगा। सेक का है तो पाई माइनस करके आया, अगर प्लस का है तो प्लस का आएगा। माइनस लगा था इसलिए माइनस को अंदर गुणा करना था, अगर ये माइनस तुमने नहीं गुणा किया होता तो ये माइनस का बनता, ये माइनस पाई बाई थ्री, ये काट देते तुम डायरेक्ट माइनस पाई आंसर मारते, लेकिन माइनस पाई ऑप्शन में भी नहीं था, ढूंढते रहते, ठीक है। तो याद रखना है, थोड़ा आराम से करने हैं। इसी प्रकार के क्वेश्चन ये हमारे पास 2.1 में बस सेम ऐसे ही क्वेश्चन है, किसी भी बुक से आप क्वेश्चंस कर रहे हो इससे बाहर का कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा। कुछ इस पे क्वेश्चंस हैं हमारे पास, कुछ इसके अभी क्वेश्चन हम लोगों ने नहीं किए हैं, इसके रेंज के वो क्वेश्चन मैं अभी विविध प्रश्नावली में दिए गए, एक्सरसाइज में तो दिए भी नहीं गए हैं, विविध प्रश्नावली में दिए गए, वो मैं करा दूंगा साथ में, वो भी करा दूंगा आगे लास्ट में करा दूंगा वो, उसमें यहाँ पर हम इसका यूज करेंगे जो हमारे पास प्रांत और परिसर के क्वेश्चन है, ठीक है। वैसे मुझे ऐसे अभी करा देना चाहिए था तो ज़्यादा सही रहता, जो ये वाले क्वेश्चंस थे बेसिकली आगे हैं, चलो उसको बाद में करा दूंगा, वो काफ़ी आगे हैं, अभी पहले उससे पहले काफ़ी चीज़ें करनी है हम लोगों को। अब जैसे चौदहवें के बाद बारहवां क्वेश्चन है, वो भी अभी आसान क्वेश्चन है, अभी कर ही लेते हैं, जितने क्वेश्चंस हो सकते हैं उतने हो जाएंगे। इस पैटर्न के क्वेश्चन में हमें क्या करना है, अभी इसका तो हम लोगों ने अभी किया नहीं है, वैसे इस टाइप के क्वेश्चन तो अभी किए नहीं है, लेकिन कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखो बात समझो, हम्म, अभी पहले उससे पहले गुणधर्म कर लेते हैं, फिर ये क्वेश्चन करेंगे, फिर अच्छे से समझ में आएगा। जैसे बारहवां छोड़ दो, चौदहवां तो हो जाएगा, चौदहवां कर लेते हैं पहले, बारहवां भी बाद में करा देंगे। अभी एक चीज बतानी है उसके बाद करा देंगे। बारहवां चौदहवां क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है sine pi by three minus sine inverse minus का वन बाई टू। चौदहवां क्वेश्चन है ये हमारे पास। अब इसमें तो डायरेक्टली हम कर सकते हैं जैसे करना होता है। अभी हमने क्या लिखा, सिंपल लिखा साइन, ब्रैकेट लिखा पाई बाई थ्री माइनस। अब ये तुम्हें साइन के अंदर माइनस दिख रहा, माइनस सीधा बाहर आ जाएगा, साइन के साथ माइनस अंदर है, माइनस सीधा बाहर आएगा तो बाहर वाला प्लस हो गया, ये हो गया साइन inverse वन बाई टू। ठीक, यहां से हो गया sine pi by three plus sine में वन बाई टू वैल्यू किसकी होती है sir, pi by pi by six की होती है, क्योंकि हमारे पास साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू हमारे पास वन बाई टू होती है, तो पाई बाई सिक्स हो गया। अब यहाँ पर एलसीएम ले लो अंदर, sine pi by three plus pi by six हमारे पास कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स, ये हो जाएगा टू पाई, ये सिक्स प्लस का पाई, ये आ गया sine three pi by six. Three pi by six मतलब तीन दूना छः, मतलब कि आ गया sine pi by two. Sine ninety की वैल्यू क्या होती है वन, तो वन इसका आंसर है। कहीं वन है ऑप्शन में, ऑप्शन में डी है, तो डी ऑप्शन इसका राइट है, one is the right option. ये आसान क्वेश्चन है, सिंपल उसी पर है कि कोण हमारे पास कभी प्लस का अंदर दिया होगा, साइन के अंदर, कभी inverse में होगा तो हमारे पास ऐसे ही होगा, तो इसको हम आराम से कर सकते हैं, ये तो कोई ऐसी दिक्कत की बात नहीं, ये हम लोग सीख चुके हैं। अब इसके बाद जो हमारे पास 2.2 का पार्ट स्टार्ट होता है, 2.2 के पार्ट के बाद ही हम वो बारह वाला क्वेश्चन करेंगे। 2.2 का जो पार्ट स्टार्ट होता है इसमें कुछ फार्मूले हमें देखने हैं। अब कुछ फार्मूलों की बात कर लेते हैं, उन्हीं फार्मूलों के आधार पर ही हमारे पास डायरेक्ट क्वेश्चन है। बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन है, सबसे इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज वहीं से बनती है। ये जो हमने काम किए हैं ये सीखे, इसका एक क्वेश्चन तो तुम्हें मिलेगा, उसमें कोई शक नहीं, एक मार्क्स में एक क्वेश्चन पक्का ही मिलेगा, दो मार्क्स में भी आ सकता है, इसी में थोड़ा सा इसको कॉम्प्लिकेटेड कर सकता है। कॉम्प्लिकेटेड क्या करेगा, प्लस का और कुछ जोड़ दिया साथ में, आगे plus cos inverse minus root three by लगा लिया, तो कुछ थोड़ा कैलकुलेशन बढ़ेगी, बाकी करना सेम इसी पैटर्न से है, बस एक या दो मार्क्स का बनेगा। अब इसमें क्वेश्चन थोड़े अच्छे बनेंगे, चार मार्क्स के बन सकते हैं और अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं, तीन मार्क्स का भी इसमें क्वेश्चन आएगा, तो इसमें प्यारे क्वेश्चन बनते हैं। उन्हीं फार्मूलों को हम देख लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट टेन वाले फार्मूले हैं। टेन के क्वेश्चंस तो बहुत कम कर दिए गए, मतलब टेन के फार्मूलों पर जो क्वेश्चन है वो डायरेक्टली बहुत कम कर दिए गए, लेकिन मैं एक बार सीख लेता हूं क्योंकि एक आध क्वेश्चन दिया गया वो हम करेंगे तो हो सकता है उस प्रकार का क्वेश्चन आ जाए। टेन के हमारे पास क्वेश्चन है तो टेन का पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। हमारे पास फार्मूला होता है tan inverse x plus tan inverse y. Basically इसके दो फार्मूले हैं, बुक में तीन दिए गए हैं, आप बुक खोलोगे तो उसमें तीन कंडीशन के एक्स और वाई की कंडीशन पर तीन फार्मूले दिए गए हैं, लेकिन अपना काम दो से ही चल जाएगा, तीसरे की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब पड़ेगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं, मतलब बता दूंगा। Tan inverse x plus tan inverse y का सर फार्मूला सिर्फ डायरेक्ट वाला जो सीधा फार्मूला होता है वो ये होता है tan inverse x plus y upon one minus x y.
ठीक, ये हमारे पास फार्मूला होता है। एक दूसरा और tan inverse x plus y का फार्मूला होता है, वो यहां पर तो सेम रहता है, tan inverse x plus y upon one minus x y. बस यहां पर हम क्या करते हैं, पाई ऐड कर देते हैं। ये किस केस में लगेगा फार्मूला? अब यहां पर ऊपर वाले फार्मूला, छोटी सी बात है, याद रखो कि आराम से याद रहेगा। यहां पर एक्स वाई का मान, अगर एक्स वाई का जो मान है अगर वो वन से छोटा है, लेस देन वन है, लेस देन वन रखोगे तो वन माइनस कोई वन से छोटी वैल्यू घटाओगे तो हमेशा कुछ पॉजिटिव वैल्यू आएगी, तो तुम्हें डायरेक्ट सीधा वाला जो फार्मूला है वो लगा देना है। किसी केस में ऐसा हो जाए कि अगर एक्स वाई की वैल्यू अगर हम देखें कि एक्स वाई का जब गुणा किया गया वो ग्रेटर देन वन आ गया, अगर यहां पर वैल्यू वन से बड़ी आ गई, जैसे यहाँ पे वन माइनस टू आ गया, तो वैल्यू कैसी आ जाएगी, माइनस की वन आएगी, मतलब कि वैल्यू यहाँ पर निगेटिव आ जाएगी। तो जब भी हर में निगेटिव बनना हो, तुम्हें लगे कि एक जब देखा हमने कि हर में निगेटिव आ रहा है तो आप फार्मूले में पाई प्लस ये वाला फार्मूला लगाओ, पाई ऐड कर दोगे, ठीक। अगर तुमने देखा कि यहां पर मैक्सिमम क्वेश्चन जो है 90% इसी के दिए गए, एक क्वेश्चन इसका भी शायद है, 90% क्वेश्चन इसी के हैं। जब भी एक्स वाई हर में अगर ये पॉजिटिव वैल्यू आ रही है, हर को जब तुमने सॉल्व किया तो पॉजिटिव आ रही है, तो ये वाला सीधा वाला फार्मूला लगा दो। जब एक्स वाई की वैल्यू तुम्हारे पास देखो कि निगेटिव आ रही है, जब एक्स वाई के तुमने ये one minus x y solve किया निगेटिव आ रहा है, मतलब एक्स वाई जो है वो वन से बड़ा है तो यहाँ पर निगेटिव आएगा, उस केस में तुम पाई प्लस ये वाला फार्मूला लगाते हो। और यहाँ पर क्या होता है, एक्स और वाई तुम्हारे ग्रेटर देन वन होते हैं, ए जीरो होते हैं, एक्स और वाई ग्रेटर देन तुम्हारे जीरो होते हैं, ठीक है। एक्स वाई की वैल्यू जीरो नहीं होगी, सीधी बात ये। और अगला एक फार्मूला अगर तुम लिखना चाहो तो tan inverse x minus y का लिख सकते हो, उसमें सिंपल वैसे ही एक ही फार्मूला उसी से काम हो जाएगा, tan inverse x minus y, या पूरा ही इसको कॉपी कर लेते हैं ना। Tan inverse x minus y, y tan inverse x minus y, tan inverse यहां पर हो जाता है x minus y upon one plus x into y, ठीक। ये सिंपल सा फार्मूला है, वो याद रहेगा। इसके अलावा तीन बहुत महत्वपूर्ण फार्मूले, ये तो बेसिक वाले टेन वाले जो फार्मूले हैं ये तो आपको याद रहेंगे, हमें पता है। जो दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं, तो तीनों टू टेन inverse एक्स के हैं। कहीं पर ऐसा लिखा हो, जो बात समझो, कहीं पर अगर ऐसा लिखा हो, सीधी बात समझना, कहीं अगर ऐसा लिखा है sine inverse two x upon one plus x square, तो ये डायरेक्टली बराबर होता है टू टेन inverse एक्स के।
या फिर टू टेन inverse एक्स का कॉस के पदों में जो फार्मूला है ये one minus x square upon one plus x square, ये भी बराबर होता है टू टेन inverse एक्स के। या फिर इसके अलावा हमारे पास टेन के पदों में भी फार्मूला है, अगर tan inverse two x upon one minus x square लिखा है तो ये भी बराबर होता है टू टेन inverse एक्स के। ये तीनों टू टेन inverse एक्स के फार्मूले हैं जो साइन कॉस और टेन के पदों में होते हैं। साइन कॉस को डिवाइड करो ये फार्मूला आ जाएगा, साइन बटे कॉस करोगे तो वन प्लस एक्स स्क्वायर से वन प्लस एक्स स्क्वायर कट जाएगा, two x upon one minus x square बन जाएगा। ये तीन फार्मूले बेहद इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट में आते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं, सबसे ज्यादा यूज होंगे कहीं ना कहीं। ठीक, टेन के भी बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं, टेन पर डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा, ये फार्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कुछ और रह गए, कुछ चीजें और हैं, कुछ चीजें और साथ में भी कर लेते हैं। एक और कुछ टाइप के जो गुणधर्म लिखा है ना, प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलनों के गुणधर्म, प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज में सिंपल फार्मूले ही दिए गए, ठीक है। और फार्मूलों का मैंने डेरिवेशन भी कराया था जब मैंने डिटेल में ये लेक्चर पढ़ाए थे चैनल पे, तो वहां पर मैंने इसके प्रूफ भी कराए थे कि बहुत सिंपल सिंपल आसान आसान से प्रूफ भी है वहां पे, बहुत आसान आसान प्रूफ है इन सारे क्वेश्चंस के, ठीक है। तो वो भी मैंने कराए थे, लेकिन यहाँ पे हम लोग One Shot कर रहे हैं तो इनको उसी प्रकार से करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब अगर हम बात करें इसी के अलावा कुछ और फार्मूले, कुछ एक और पैटर्न बनता है उसकी और बात कर लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट तीन हमारे पास, जैसे हमारे पास क्या होती थी त्रिकोणमिति स्वरसमिकाएं होती थी, वैसे ही यहां पर कुछ त्रिकोणमिति फलनों में संबंध होता है कि साइन inverse एक्स प्लस का कॉस inverse एक्स क्या होता है, पाई बाई टू। ऐसे ही होता है अगर टेन inverse एक्स प्लस का कॉट inverse एक्स है, कॉट inverse अगर एक्स है तो भी पाई बाई टू के बराबर होता है, या सेक inverse एक्स और कॉसेक inverse एक्स है ये भी पाई बाई टू के बराबर होता है। ये बात हमें पता होनी चाहिए, उसमें कोई शक नहीं। यहाँ पे जो कोण है वो यहाँ पे होगा तो पाई बाई टू, जैसे sine square theta plus cos square theta one होता था, one plus tan square theta sec square theta होता था, सेम उसी पैटर्न के हैं, sine inverse x plus cos pi by two, tan inverse x plus cot inverse pi by two, sec inverse x plus cosec inverse x pi by two, ठीक, वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अलावा एक चीज और बनती है बस, उसके अलावा फिर हम एक्सरसाइज 2.2 करने काबिल हो जाएंगे अपना आराम से। वो भी सिंपल सी है, अगर ये लिखा है कि साइन inverse वन अपॉन एक्स, या ये लिखा है कि cos inverse one upon x, या ये लिखा है कि tan inverse one upon x, या ये लिखा है कि कॉट inverse वन अपॉन एक्स, या ये लिखा है sec inverse one upon x, या cosec inverse one upon x. तो आपको ये चीज पता थी कि अगर साइन थीटा होता था तो उसको वन अपॉन हम कॉसेक थीटा लिख लेते थे, लिख लेते थे ना। टेन थीटा होता तो वन अपॉन कॉट थीटा लिख लेते थे, सेक थीटा होता था तो वन अपॉन कॉस थीटा लिख लेते थे। मतलब साइन का संबंध inverse वाला, उल्टा वाला जो संबंध होता था, साइन का कॉसेक के साथ होता था, कॉस का सेक के साथ होता था, टेन का कॉट के साथ होता था। वैसे ही sine inverse one upon x को हम डायरेक्टली लिख सकते हैं cosec inverse x, cos inverse one upon x को हम डायरेक्टली लिख सकते हैं sec inverse x, tan inverse x को हम डायरेक्टली लिख सकते हैं cot inverse x, cot inverse one upon x को हम डायरेक्टली लिख सकते हैं tan inverse x, sec inverse one upon x को हम डायरेक्टली लिख सकते हैं cos inverse one upon x. मतलब ये एक दूसरे के व्युत्क्रम होते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कॉस inverse एक्स, ठीक, थोड़ा सा सॉफ्ट लिखो भाई। ये कॉसेक inverse एक्स को हम लिख सकते हैं साइन inverse एक्स, ठीक। तो ये डायरेक्टली हम inverse के रूप में, उल्टा का जो संबंध होता है कि वन अपान एक्स के बटे के रूप में होते हैं, वो कोण के अंदर होते हैं, वो वन अपान साइन एक्स पूरा कोण सीधा फलन जाता था। इतने फार्मूले हम लोगों ने कर लिए हैं, इस पर आधारित अब हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चंस बनते हैं। इन पर, इन पर, इन पर सारे मिक्स क्वेश्चन होंगे, कभी भी कोई भी क्वेश्चन आएगा उसी प्रकार से हम स्टार्ट करते हैं। एक तो ये पैटर्न है हमारे पास जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये फिफ्थ नंबर जैसा क्वेश्चन लिया गया मैंने। इस पैटर्न पर क्वेश्चन कैसे, दो पैटर्न के होते हैं इसमें क्वेश्चन। हमें इनको क्या करना होता है, सिंपल सरल करना होता है। सरल करने का क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है inverse trigonometry फंक्शन में, सरलतम रूप में व्यक्त करो इसे। इनमें क्वेश्चंस में हमें क्या करना होता है, कभी आपको क्या दिया जाएगा, ऐसे inverse function बाहर एक लिखा होगा, उसके अंदर सीधा त्रिकोणमिति फलन लिख देगा अंदर, ठीक, जैसे ये लिखा है, जैसे ये लिखा है, एक inverse function है उसके अंदर त्रिकोणमिति फलन है। अब इसके अलावा सेकंड पैटर्न कैसा बनता है कि inverse function बाहर तो होगा लेकिन अंदर त्रिकोणमिति फलन नहीं होगा, कुछ एक्स वाई के पदों में कुछ लिखा होगा, एक्स के पदों में कुछ लिखा होगा, जैसे ये है, जैसे ये inverse बाहर है लेकिन अंदर एक्स के पदों में, जैसे ये inverse बाहर है लेकिन एक्स और यहाँ पे ए के कुछ पदों में है, यहाँ inverse बाहर है ये कुछ एक्स के पदों में। तो जब देखो inverse के बाद अगर त्रिकोणमिति फलन दे दे तो हम डायरेक्टली सीधा त्रिकोणमिति फलनों के मतलब जो त्रिकोणमिति के हमने क्वेश्चन वो पढ़ रखे हैं फार्मूले, त्रिकोणमिति के काम आएंगे फार्मूले, सबसे ज्यादा काम आएंगे यहीं पे। प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन के और त्रिकोणमिति फलन के जो डायरेक्ट हमारे पास फार्मूले हैं उनके उपयोग से इन्हें सरल करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक। लेकिन जब हमारे पास अगर यहाँ पे एक्स दे रखा है तो यहाँ पर हमें पहले काम क्या करना होगा, इसकी जगह कोई त्रिकोणमिति फलन एज्यूम करना होगा, क्योंकि ऐसे डायरेक्टली कुछ नहीं सॉल्व होगा। जब हम x की जगह कोई वैल्यू खुद से रखेंगे, वो अभी सिखाएंगे कि कैसे आपको पता यही रखना है, वो आपको आ जाएगा अभी। जब आप खुद से यहां पर रखोगे उसके बाद आप फार्मूले उपयोग कर, क्योंकि आपके पास त्रिकोणमिति के फार्मूले हैं, फिर आप जब त्रिकोणमिति फलन की कोई यहां पर रख देंगे कोई, तो उसके बाद आप आराम से फार्मूले लगा के इसको सरलतम रूप में लाएंगे। और सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि अंदर जो हमारे पास लिखा है उसको हमें वैसे ही बनाना होगा जो बाहर लिखा है, मतलब टेन inverse के पद में है ये, तो अंदर हमें टेन ही बनाना पड़ेगा, तभी टेन से टेन कैंसिल होगा। आपको पता है कि अगर अरे भाई आपको पता है कि अगर टेन inverse टेन एक्स है तो ये बराबर होगा x के, जब ये हमारे पास x tan inverse की रेंज में होता है, मतलब कि वही माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के रेंज में होता है। बाकी रेंज में ही आपको मिलेंगे वही क्वेश्चन है मैक्सिमम, जब रेंज में नहीं होंगे तो मैं आपको इन्फॉर्म कर मतलब बताता रहूंगा। टेन inverse टेन एक्स है तो ये टेन से टेन तभी हटेगा जब यहाँ पर यहाँ पर भी टेन हो, यहाँ पर भी टेन, तो इसको कुछ कुल मिला के हमें टेन के पदों में बनाना पड़ेगा, इसको मिलाकर कुछ मिलाकर टेन के पदों में बदलना पड़ेगा, इसको कुछ मिला के कॉट के पदों में लाना पड़ेगा, तभी कॉट से कॉट हटेगा। ठीक, यही काम हमें इन क्वेश्चंस में करना है, तभी ये सरल रूप में आएगा। अब मैं स्टार्ट करता हूँ। बेहद प्यारा क्वेश्चन है, मैंने सारे लॉन्ग क्वेश्चन ले लिए हैं, एक्सरसाइज का कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं छोड़ा जो आपको नहीं लिया है, मतलब जो इंपॉर्टेंट है और लॉन्ग में बनता है, और वो क्वेश्चन अगर कर लोगे तो बाकी के आराम से कर लोगे, वो मैं सारे ही करा दूंगा क्योंकि छोटी एक्सरसाइज है, आराम से सारी चीजें हम लोग कर लेंगे। 2.1 फिनिश है, 2.2 और विविध के कुछ क्वेश्चंस करने हैं, बाकी अपना काम खत्म है। ठीक है, तो 2.2 मैं स्टार्ट कर रहा हूं। इन क्वेश्चंस में तुम क्या करोगे समझो, अब हमें अंदर 10 बनाना है, सीधी बात तो ये है। क्या कर सकते हैं, एक काम किया जा सकता है, क्या, इस प्रकार का जब भी पैटर्न होगा कि cos x minus sin x upon cos x plus sin x, या उल्टा हो cos x plus sin x upon cos x minus sin x, उल्टा लिखा हो चाहे ऐसा लिखा हो, आप cos से भाग लगाओ। cos से क्यों, इस वाले भाग, इस चीज से भाग लगाओ जो यहां पर लिखा है। क्यों, अभी बात समझ में आ जाएगी। देखो मैं इसमें क्या करता हूं, cos से ऊपर नीचे भाग लगाता हूं। अभी मैं बताऊंगा कि क्यों cos से भाग लगाया। आप सिंपल cos से भाग लगाओ, अंश और हर में हमने cos x से भाग किया, cos x plus sin x upon cos x, ठीक, हमने भाग लगाया। ठीक, अब cos के नीचे cos स्टेप वाइज लिख दूं, cos x upon cos x minus sin x upon cos x बटे में cos x के upon cos x plus sin x के अपॉन cos x। ठीक, बात समझ में आ गई, ये बन गया हमारे पास। ठीक, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे लिख देता हूं tan inverse, ये हमारे पास हो गया cos x upon cos x हो गया one minus sin x upon cos x हो गया tan x upon one plus tan x, ये बन गया हमारे अंदर। क्या उपयोग है, क्यों मैंने cos x लगाया है जिससे आपको पता चला ये बनेगा। आप सीधी सी बात समझो, आप फार्मूला जानते हो एक, कौन सा, कि tan inverse x minus y का, माइनस वाई हम क्यों ले रहे हैं अभी बात क्लियर हो जाएगी। Pi by four minus x का अगर हम फार्मूला खोलना हो, tan x minus y, trigonometry सबने पढ़ रखी है, टेन एक्स माइनस वाई क्या फार्मूला होगा सर, ये फार्मूला होगा tan x minus tan y upon one plus tan x tan y, ये किसके बराबर, tan by by pi by four की वैल्यू माइनस वन ए वन, और फिर ये हमारे पास वन प्लस ये भी वन हो जाएगा, तो ये आ जाएगा tan x. One minus tan x upon one plus tan x की जगह हम tan pi by four minus x directly रख सकते हैं। हमने ये कैसे दिमाग लगाया, बात समझो। जब आप ये फार्मूला खोलते हो तो यहां पर क्या आता है वन, हमेशा नीचे क्या आता है वन, हर में नीचे इधर साइड क्या आता है वन। तो मैंने यहां पर देखा यहां पर क्या है कॉस, अगर हम कॉस से अगर भाग लगाएं यहां पर तो ये वन बन जाएगा, ऊपर वाला हमें पता है ये कॉस से यहां पर भी वही सेम चीज है, तो ऊपर वाला ये भी वन बन जाएगा, ये टेन हो जाएगा, ये टेन हो जाएगा। यहां माइनस है, माइनस है तो माइनस वाला फार्मूला खोलो। अगर ये उल्टा होता, ये ऊपर प्लस होता नीचे माइनस होता, तो आप यहां पर प्लस वाला फार्मूला खोल दो। तो डायरेक्टली हम one minus tan x upon one plus tan x की जगह हम डायरेक्टली सर यहां पर लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि टेन inverse ब्रैकेट में tan pi by four minus का एक्स, और फिर आराम से हम टेन को टेन से समझ लेंगे। तो बस इस प्रकार के क्वेश्चंस में आपने जैसे ही कॉस से भाग लगाया, हमें one minus tan x upon one plus tan x जब भी बनेगा तो ये पता है कि tan pi by four minus, क्योंकि यहाँ पर मल्टीप्लाई में इसके वन है ही, इसकी वन की जगह पर टेन पाई बाई फोर रख दो, यहाँ पर भी टेन पाई बाई फोर रख दो, यहाँ पर ये रख दो, यहाँ पर ये रख दो, सिंपल सा। मैं ऐसा करता हूँ, एक स्टेप इसको और करता हूँ, ये डायरेक्ट लिखना सही नहीं होगा, जैसे ये हम नहीं लिखेंगे ना, इसको हटा देंगे। अभी मैं एक स्टेप और लिखता हूँ, क्या दिखाता हूँ आपको कि टेन inverse, मैंने इसको इस पैटर्न में ला रहा हूं, इसको मैं क्या कर रहा हूं, इसे विपरीत आओ, जैसे ये लिखा है अब इसके ये लिख लो, तो टेन इसकी जगह वन की जगह हम लिख सकते हैं tan pi by four, one की जगह minus tan x upon one की जगह फिर से लिख सकते हो tan pi by four, minus की जगह यहाँ पे प्लस है। अब यहाँ पे इसके गुणे में वन तो होएगा ही, कोई दिक्कत नहीं, गुणे में तो वन हो ही सकता है, तो उस वन की जगह हम क्या करते हैं यहाँ पर लिख लेते हैं टेन पाई बाई फोर और फिर टेन एक्स। अब तुम्हें ये फार्मूला दिखेगा कि tan x minus tan y upon one plus tan x tan y, इसकी जगह टेन पाई बाई फोर की जगह केवल वन रहने दो, क्योंकि फार्मूले में वन होता ही है, तो वन सीधे कर लो इसको, one plus tan pi by four, ये बड़ा गंदा सा दिख रहा है, इंटू टेन एक्स। ठीक, अब तुम डायरेक्ट यहां से टेन से टेन को समझ लिया, डायरेक्ट आंसर हो गया pi by four minus x, बस यही आंसर है, इसको हटा दो, बस ये समझाने के लिए था। क्लियर है सभी को? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। देखो ये जो चीज बनी है ना नीचे one minus tan x upon one plus, ये डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन में तुम्हें दिखेगी। इस क्वेश्चन में तो तुम्हें डायरेक्टली दिख रही कि कॉस से तुमने भाग लिया। कभी ऐसा होगा कि हम पे ये ऐसा कुछ जब हम सॉल्व कर रहे होंगे तब कुछ अंदर ऐसा बन के आ जाएगा, फिर उसके बाद सेम क्वेश्चन ऐसे स्टार्ट हो जाएगा, ऐसा क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे। क्लियर है सभी को? कोई डाउट तो नहीं? एक बार देख लो, कोई समस्या हो तो बताओ। आसान है वैसे, कोई दिक्कत नहीं है, सारे लोग आराम से कर लोगे।
चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है वो क्या है, टेन inverse, उदाहरण नंबर चार है, कह रहा है टेन inverse ब्रैकेट में है cos x upon one minus sine x, x की रेंज हमें दी गई, सरलतम रूप में हमें व्यक्त करना है। स्टार्ट करते हैं। एक बात यहां समझो कैसे स्टार्ट करेंगे इसमें, यहां पर कॉस है, यहां पर वन माइनस साइन है, कुछ हो सकता है सर? अगर हम साइन के, अगर यहां पर अच्छा ऐसा होता है, ये देखो एक ऐसा भी क्वेश्चन बनता है वैसे, टेन inverse ऊपर साइन होता, ये साइन वहां होता, कॉस नीचे होता, वन माइनस कॉस एक्स होता, ऐसा होता तो समस्या नहीं होती। क्यों नहीं होती कि वन माइनस कॉस एक्स को हम आराम से लिख लेते क्या, two sine square x by two, क्योंकि वन से कॉस एक्स, कॉस एक्स के साथ वन है उसको हटा लो, टू कॉस टू थीटा वाला फार्मूला यूज किया, two sine square x by two लिख लेते, और साइन एक्स को हम खोल लेते two sine x by two से और कॉस एक्स बाई टू से, तो स्क्वायर से ये कैंसिल हो जाता, ये साइन ऊपर कॉस है नीचे साइन, ये टू से टू भी कैंसिल हो जाता है, यहाँ पे बन जाता है ये कॉट एक्स बाई टू, और कॉट को हम लिख लेते पाई बाई टू माइनस का, यहां से हम कॉट को चेंज कर लेते पाई बाई टू से, इसको हम टेन लिख लेते, नाइन्टी माइनस थीटा कर लेते इससे, ठीक, मतलब पाई बाई टू से हम इसको माइनस करके इसको कॉट टेन में बदल लेते, सिंपल सी बात ये समझो, ठीक, मतलब सिंपल ये था, इसको हम ये लिख सकते थे, इस कॉट वाले को हम आराम से लिख लेते कि tan pi by two minus का एक्स बाई टू, सीधा हम ये लिख लेते, तो टेन से टेन को बाहर समझ लेते। समस्या दूसरी, ये क्वेश्चन ऐसा भी फ्रेम हो सकता है, इसलिए मैंने ये बताया कि अगर साइन ऊपर हो कॉस नीचे हो तो इस तरीके से तुम सॉल्व करके डायरेक्ट आंसर ला सकते हो। लेकिन समस्या यहाँ पर थोड़ी सी इसने क्रिएट कर दी, ऊपर कॉस है नीचे साइन है। एक तरीका तो ये है कि आप कॉस को साइन में बदलो, जैसे मैंने बताया कि अगर यहाँ साइन होता तो काम हो जाता और यहाँ पर कॉस होता तो काम हो जाता। साइन को कॉस में बदलो, कॉस को साइन, साइन को कॉस में बदलो और कॉस को साइन में बदलो, एक दूसरे को बदल दो, नीचे कॉस आ जाएगा फिर इसकी जगह तुम रख लोगे, ऊपर साइन आ जाएगा उसको हाफ एंगल से खोल लेंगे तो बन जाएगा। दूसरा तरीके से मैं करता हूं, ये तरीका तो एक है ही, दूसरा तरीके से मैं सॉल्व करता हूं। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, आपने कॉस टू थीटा का एक फार्मूला और पढ़ा है, कौन सा, कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का sine square theta. Cos two theta का एक और फार्मूला होता था ना, कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा, उससे अगर खोलें कॉस एक्स को तो ये हो जाएगा cos square x by two minus का sine square x by two, बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा, इसको हम इस फॉर्मेट में बनाने की कोशिश कर रहे हैं, समझना अभी, cos square x by two minus sine square x by two, one minus sine x है। देखो मैं क्या क्या यहाँ पे यूज करने वाला हूं, मैंने कॉस एक्स की जगह क्या फार्मूला लगाया, कॉस टू थीटा वाला, कौन सा, कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा। एक फार्मूला मैं लगाऊंगा, वन की जगह मैं लिख सकता हूं साइन स्क्वायर थीटा प्लस का कॉस स्क्वायर थीटा या कॉस स्क्वायर थीटा प्लस का साइन स्क्वायर थीटा। एक मैं ये लगाऊंगा कि साइन टू थीटा का एक फार्मूला होता है टू साइन थीटा upon cos theta. ये तो सिंपल फार्मूले हो गए, इसमें सब में हाफ एंगल के फार्मूले हैं। वन की जगह मैं लिख सकता हूं, क्या लिख सकता हूं, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस का sine square theta, cos square theta. यहां पर वन की जगह मैं लिख रहा हूं एक्स बाई टू ले लेता हूं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि एंगल सेम होना चाहिए, बस थीटा की जगह एंगल सेम होना चाहिए। कॉस क्यों पहले लिया, साइन क्यों पहले नहीं लिया, cos square theta plus sine square theta, क्योंकि कॉस ऊपर पहले है, इसीलिए कॉस यहां पर पहले लिया, अभी समझ में आ जाएगा। माइनस का साइन टू थीटा का फार्मूला होता है two sine x by two cos x by two. Clear सभी को, कोई डाउट तो नहीं? मैंने यही तीन फार्मूले हैं, यहां पर खोला ये, यहां पर खोला ये, यहां पर खोला ये। अब ऊपर देखो क्या हुआ, ऊपर आप सिंपल देखो तो a square minus b square से हम इसको लिख सकते हैं cos x by two minus का साइन एक्स बाई टू, और इसको लिख सकते हैं cos x by two plus का sine x by two, a square plus minus का बी स्क्वायर से एक्स बाई टू। नीचे आ जाओ हर में, थोड़ा सा बड़ा बड़ा ज्यादा चल रहा है क्या, चलो कोई नहीं, ठीक है ठीक है ठीक। अब यहाँ पे आओ, यहाँ पे इसको ये देखो किसका फार्मूला लिखा, a square plus b square minus का टू ए बी, तो a square plus b square minus two a b किसका फार्मूला हो गया, cos a plus a minus b का होल स्क्वायर, तो cos x by two minus का साइन एक्स बाई टू का होल स्क्वायर, इसका फार्मूला हो गया। एक होल स्क्वायर से इसको हम कैंसिल आउट कर लेंगे, बचा क्या हमारे पास, सीधा बचा टेन inverse, सिंपल बचा, ऊपर बचा cos x by two plus का साइन एक्स बाई टू, बटे में बचा हमारे पास cos x by two minus का टेन एक्स बाई टू। मैंने इस फॉर्मेट से क्वेश्चन कराने का मतलब मेरा यही था केवल कि मैंने जो पिछला क्वेश्चन किया उसका तुम्हें यूज समझ में आ जाए। क्या बचा, tan inverse x by two plus का sine inverse x by two, नीचे बचा कॉस का एक्स बाई टू माइनस का साइन का एक्स, साइन टेन क्यों लिख रहे हो भाई, साइन है, sine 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 x by two. देखो सेम क्वेश्चन बन गया, cos x minus sine x, cos x plus sine x, cos x ऊपर प्लस है कोई दिक्कत नहीं, ऊपर प्लस है नीचे माइनस है, तो यहाँ पर pi by four plus x वाला फार्मूला बनेगा। अब बस एंगल यहाँ पर एक्स था, यहाँ पर एक्स बाई टू है, सेम क्वेश्चन चलेगा, उसी फॉर्मेट से क्वेश्चन चलेगा, कुछ नहीं करना है। मैं आगे अब डायरेक्टली तुम्हें लिख के बताता हूं कैसे क्या होगा। अब आपको पता है, आप पूरे में क्या करोगे, कॉस एक्स बाई टू से भाग करोगे। अंश और हर में क्या करते हो, हमें क्या करना है, उसी से भाग करना है कि यहां पे वन हो जाए, यहां पर वन हो जाए, तो simple cos x by two से भाग कर दो, cos x by two से हम प्रत्येक में भाग कर देते हैं, साइन एक्स बाई टू। अब यहां पर हमने क्या किया, कॉस एक्स बाई टू से भाग किया। ऐसे ही हर में कर दो, हर में क्या है, cos x by two minus का साइन एक्स बाई टू। आराम से आप यहां पर भी कॉस एक्स बाई टू से भाग कर दो, ठीक। अब यहां पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन inverse, इधर जगह है अपने पास, जगह तो नहीं है, थोड़ा सा शॉर्ट में करना पड़ेगा मामला, बड़ा बड़ा लिख दिया काफी, ठीक है, बाकी देख लिया जाएगा जब दिक्कत लगेगी तब। ठीक, टेन inverse ये हो गया tan inverse cos x by two cos x by two one plus का sine x by two cos x by two, सीधा लिख रहा हूँ tan x by two upon में आओ cos x by two cos x by two one minus sine x by two cos x by two tan x by two, प्रत्येक में अलग अलग कर दिया सिंपल, बस आपको पता ही है। एक काम करते हैं, फिर से मैं एक स्टेप फिर से लिख देता हूँ, वन की जगह आप आराम से लिख सकते हो टेन पाई बाई फोर, ये टेन एक्स बाई टू रहेगा ही, उसको कोई दिक्कत नहीं है, उससे हमें कोई समस्या भी नहीं है। ये वन की जगह आप वन रहने दो, इसको कोई नहीं दिक्कत, छोड़ो इसको, नहीं छेड़ो इसको, वन रहने दो क्योंकि फार्मूले में वन होता है, यहाँ पे गुणे में हम वन हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, तो उसकी जगह मैंने फिर लिख दिया टेन पाई बाई फोर और टेन एक्स बाई टू। अब आप आराम से फार्मूला देख रहे हो कि tan x plus tan y upon one minus tan x tan y, किसका फार्मूला है सर, ये फार्मूला है tan inverse tan pi by four plus का एक्स बाई टू का। टेन से टेन का काम खत्म, आंसर आ गया पाई बाई फोर प्लस का x by two. Same format के क्वेश्चन है लेकिन दो अलग अलग रूप में क्वेश्चन है। देख रहे हैं, पिछला क्वेश्चन इस रूप में डायरेक्टली था, मतलब यहां से स्टार्ट था एक प्रकार से, बस एंगल एक्स बाई टू है उसके लिए ना परेशान होना, एंगल कुछ भी आए, यहाँ पे एक्स बाई फोर आ जाए तो भी परेशान नहीं होना, एक्स बाई सिक्स आ जाए तो भी सेम कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन होगा, कॉन्सेप्ट सेम रहेगा। अगर एक्स बाई फोर बनेगा, एक्स बाई सिक्स बनेगा, एक्स बाई एट बने, कुछ भी बने, कॉन्सेप्ट सेम रहेगा। यहाँ के बाद वो सेम फॉर्मेट हमने वैसे ही किया जैसे यहाँ किया था। ऊपर हमने बस यहाँ पर क्या किया, ऊपर ये हमने चीज नहीं किया ली कि कॉस एक्स की जगह कॉस टू एक्स वाला फार्मूला लिखा, वन की जगह ये लिखा और साइन की जगह ये। कॉस पहले क्यों लिखा, साइन क्यों बाद में लिखा, क्योंकि साइन पहले कर देते तो फार्मूला किसका बनता नीचे, sine x by two minus के कॉस एक्स बाई टू का फार्मूला, जबकि ऊपर cos x minus sine x है, तो कॉस पहले लिख लो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि दोनों प्लस के आगे पीछे लिख सकते हैं, तो उस हिसाब से फार्मूला बन जाएगा। बस यही दिमाग हमें लगाने, और क्वेश्चन तो हमारे सॉल्व हो ही जाएंगे। तो एक तो ये पैटर्न के क्वेश्चन है कि अंदर डायरेक्ट हमें त्रिकोणमिति फलन दिया होगा, उसके अनुसार हम सीधे वैल्यू रखेंगे, आंसर पाएंगे, उसके अनुसार हम फार्मूले खोलेंगे और बाहर वही कोशिश करेंगे। टेन है तो हमने टेन बनाने की कोशिश की, यहाँ टेन है तो यहाँ पे टेन बनाने की, कॉस साइन में था उसको टेन बनाने की कोशिश की, यही बनेगा, ऐसे ही चलेगा। अब अगला फॉर्मेट जो शुरू होता है वो इस प्रकार का। इसमें क्या करना है इन प्रकार के क्वेश्चंस में, इस प्रकार के क्वेश्चन में तुम्हें x की कोई वैल्यू एज्यूम करनी होती है, फिर आप आगे वही काम करोगे जो यहां पर कर रहे थे। अब पहले हमें x की कोई वैल्यू माननी होगी, क्या माने कि जिससे ये हमारे पास कॉट बन जाए, अंदर कॉट के पदों में ही कुछ बन जाए जिससे कॉट आसानी से बन जाए। अच्छा क्या क्या रख सकते हैं यहाँ पे, मान लो मेरा मन है कि x बराबर, मेरा मन है सर हम कि x बराबर हम साइन थीटा रखेंगे, रखना त्रिकोणमिति फलन ही है, उसी से हमारे पास बनेंगे क्वेश्चंस मतलब फार्मूले। तो क्या sine square theta plus one minus one कुछ होता है? यहाँ पे साइन रख दोगे तो sine square theta minus one कुछ होता है? नहीं होता यार, कुछ नहीं होता है। कॉस रखो सर, कॉस रखेंगे तो cos square theta minus one भी कुछ नहीं होता, गलत। टेन रखो तो tan square theta minus one भी कुछ नहीं होता, क्योंकि आपको पता है कि वन प्लस जो टेन स्क्वायर थीटा होता है वो होता है सेक स्क्वायर थीटा, ठीक। तो मतलब कि अगर हम one minus sec square theta लिख लें, या फिर ऐसा लिखो one minus sec square theta, one को उधर ले जाए, टेन स्क्वायर थीटा बराबर हम ये जरूर लिख सकते हैं सेक स्क्वायर थीटा माइनस का वन, माइनस का वन। मतलब x की जगह अगर हम सेक थीटा रखें तो sec square theta minus one tan square theta हो जाता है। तो यहां पर हमें क्या रखना है, यहां पर आप सिंपल x बराबर अगर क्या लिखते हो, माना, कैसे लिखना है तुम्हें, आप लिखोगे माना x बराबर सेक थीटा। आगे हमें थीटा की जरूरत पड़ेगी तो थीटा यहीं से निकाल लो, सेक को इधर भेज दो तो ये हो जाएगा सेक inverse x, ठीक। मैं ये फार्मूला हटा देता हूं, ये पता होना चाहिए बस, ये त्रिकोणमिति भाई सर्वसमिकाएं पता होना चाहिए, ये नहीं कहना कि सर इलेवंथ के हमें सर्वसमिकाएं नहीं याद है, फिर तो नहीं हो पाएगा यार, ठीक है, ये चीजें याद होंगी। तो अब अंदर चलो, cot inverse one upon under root के अंदर x square minus one, x की जगह रख दो सेक स्क्वायर थीटा माइनस का वन, तो cot theta cot inverse one minus under root के अंदर क्या है sec square theta minus one क्या हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा, ठीक। तो यहां से आ गया cot inverse one upon under root के अंदर है, रूट हट जाएगा जब हम टेन थीटा लिख देंगे। वन अपान टेन थीटा क्या होता है कॉट थीटा, डायरेक्ट देखो अंदर कॉट बन गया, क्या बन गया कॉट थीटा, कॉट से कॉट का काम खत्म, आंसर क्या आ गया थीटा। थीटा क्या माना था ऊपर सेक inverse एक्स, थीटा की जगह वैल्यू रख दो, आंसर आ गया sec inverse x is the right answer.
डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। बस x की हमें ऐसी वैल्यू एज्यूम करनी है, आप खुद से अपने मन से सोचो तो मैं क्या रखनी चाहिए, नहीं बनेगा ना। कॉसेक रख सकते थे, हाँ कॉसेक किसी के दिमाग में आए कि सर कॉसेक भी तो रख सकते हैं, रख लो। कॉसेक रखोगे तो क्या बनेगा, cosec square theta minus one बनेगा। Cosec square theta minus one क्या हो जाएगा, कॉट स्क्वायर थीटा। कॉट होएगा तो वन अपॉन कॉट होगा, वन अपॉन कॉट होगा तो ऊपर ले जाओ, उसको बदलना पड़ेगा फिर, हाँ। तो ये भी तो समझो कि हम अगर यहां पर दूसरी वैल्यू रखते हैं तो क्या बनने वाला है, ये बात समझो। बात क्लियर है यहां तक, देख लिया ना एक बार, वेरी गुड। किसी को कोई डाउट हो तो हमें बताओ, यहां तक किसी को कोई समस्या तो नहीं? हाँ ठीक है। <coughs> हम्म चले आगे। छठा क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है। छठा छठा नहीं है, तीसरा है, मतलब मुझे लग रहा है कि एक्सरसाइज करा रहा हूँ। तीसरा क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, एक्सरसाइज का क्वेश्चन है, सेम उसी पैटर्न का क्वेश्चन है, एक्स की जगह कोई वैल्यू हमें पुट करनी पड़ेगी, क्या रखना चाहिए वो हमारे पास इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कॉसेक तो नहीं, लेकिन कॉट रख सकते थे, नहीं कॉट जैसे वन ये होता है फार्मूला, क्या होता है हमारे पास, अगर हम दूसरी और वैल्यू रखना चाहें तो क्या रख सकते थे, किसी के दिमाग में आ जाए तो कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर होता है one plus cot square theta ना। तो हमारे पास क्या बनाना है, हाँ इसको ये रख सकते हैं, ठीक है, कॉसेक स्क्वायर थीटा ही रखेंगे, cosec square theta minus one equal to cot square theta हो जाएगा, ठीक है, रख सकते हैं, कॉसेक रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। Cos square theta minus one cot बनेगा, कॉट बनेगा तो कॉट हटेगा तो वन अपॉन कॉट ऊपर टेन पहुंचेगा, फिर टेन को हमें कॉट में बदलना पड़ेगा, बस ये हो जाएगा। तो डायरेक्ट वाला करते हैं, ये याद रखो क्या करना, कंफ्यूज नहीं हो। अब यहां पर क्या होगा, यहां से क्या होगा, टेन inverse अंडर रूट के अंदर वन प्लस एक्स का, फिर यही वही उसी पैटर्न से चलो, एक्स की जगह वैल्यू रख के देखो तुम, अगर तुम मान लो एक्स की जगह तुम साइन रखोगे तो कुछ होगा, one plus sine square theta कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होगा, कॉस रखोगे कुछ नहीं होगा, टेन थीटा हो जाएगा। एक्स बराबर तुमने अगर टेन थीटा रखा, समझो एक्स बराबर रखा tan theta, one plus tan square theta होता है सेक स्क्वायर थीटा, माना एक्स बराबर टेन थीटा तो थीटा बराबर क्या आ जाएगा, टेन inverse एक्स। आपने वैल्यू रखी, यहां पर हो जाएगा टेन inverse अंडर रूट के अंदर रखा one plus tan square theta minus one upon हो जाएगा, यहाँ पे x की जगह टेन थीटा रखना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन है नहीं, ठीक। One plus tan square theta क्या हो जाएगा, one plus tan square theta sir हो जाएगा sec square theta minus one upon tan theta, है ना, यही तो बनेगा।
अब आओ सेक स्क्वायर थीटा रूट हट जाएगा तो ये आ जाएगा टेन inverse, सेक से रूट हट जाएगा तो सिंपल बचेगा सर ये sec theta minus one upon tan theta. अब मामला फंस गया, ऊपर आया sec theta minus one upon tan theta, बाहर टेन है, टेन कैसे बनाया जाए? ऐसे क्वेश्चन में जब तुम्हें नहीं लगे कि अंदर कैसे टेन हो रहा तो सीधा काम करो, एक साइन कॉस में इसको बदल के देखो, वहां बहुत फार्मूले हैं, वहां बहुत वैरायटीज हैं साइन कॉस में। तो इसको क्या करो तुम एक बार, यहाँ पर फंसने की बात नहीं है, आप इसकी जगह साइन कॉस में इसको बदलो, तो इसको वन अपॉन कॉस थीटा लिख लिया माइनस वन, और इसको लिख लिया साइन थीटा टेन थीटा को कॉस थीटा, ठीक, ये लिख लिया। एलसीएम ले लो, टेन inverse कुछ तो बनेगा यार, ये ऊपर हो गया वन माइनस कॉस थीटा और नीचे क्या आ गया, नीचे एलसीएम लिया है तो ये कॉस थीटा हो जाएगा, ये हो जाएगा sine theta upon cos theta, यही तो बचेगा। ठीक, कॉस से कॉस का काम खत्म, क्या बन गया, ये कुछ उस प्रकार का पैटर्न बन गया जो हमने स्टार्टिंग में किया था, tan inverse one minus cos theta upon sine theta, याद है अभी पहला क्वेश्चन शायद किया था, one minus cos theta upon one plus sine, कहाँ पे किया था ए, मैंने बताया भी था, अभी कहाँ बताया था, ये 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 कि यहाँ पर वन माइनस कॉस, यहाँ पे इसकी जगह कॉस होता है, इसकी जगह साइन होता है, तो हम क्या करते हैं सिंपल आप फार्मूला लगा लेते हैं। जैसे इसी प्रकार में दूसरा फॉर्मेट बन गया, ये कॉस है, ये वन अपॉन साइन है, कभी ऐसा हो सकता है साइन ऊपर हो कॉस नीचे हो, कभी ये ऊपर हो कभी ये नीचे हो, पैटर्न सेम है। अब यहां पर क्या बन गया, one minus cos theta upon sine theta. अब कॉस के साथ वन है तो सीधे वन कैंसिल करो और साइन थीटा को टू साइन थीटा वाला फार्मूले से खोल दो। अब यहां पर सीधा आसान हो गया क्वेश्चन, यहां पर हो गया वन माइनस कॉस थीटा को हम डायरेक्टली लिख सकते हैं two sine square theta by two, और साइन थीटा को खोल दो two sine theta by two upon cos theta by two, वही सेम पैटर्न का क्वेश्चन बन गया। टू से टू का काम खत्म, साइन थीटा बाई टू से साइन थीटा बाई टू खत्म, sine theta by two upon cos theta by two क्या आ गया, सीधे आ गया टेन थीटा बाई टू। लिख लेते हैं एक बार, sine theta by two upon का कॉस थीटा बाई टू, ये तो डायरेक्टली बन गया tan inverse tan theta by two. Answer क्या आ जाएगा, सीधे टेन से टेन का काम खत्म, थीटा बाई टू, थीटा की जगह वैल्यू रख दो, क्या माना था टेन inverse एक्स, तो tan inverse x by two या one upon two tan inverse x, that's your right answer. One upon two tan inverse x is the right answer. बढ़िया क्वेश्चन था ये, प्यारा क्वेश्चन था, क्योंकि यहां पर जाकर जब इस पोजीशन पे पहुंचे तो यहां पर फंसने वाली मुसीबत आ गई कि क्या किया जाए, वन ये सेक के साथ वन है, कैसे वन कैंसिल करें, टेन है तो इसको साइन कॉस में बदलो, जब तुम साइन कॉस में बदलोगे तब तुम्हें लगेगा कि कुछ अच्छा सा बन गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अच्छा सा बन गया। ये वन माइनस वन के साथ जब कॉस आया तो वन को कैंसिल किया, साइन के साथ फार्मूला लगा, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। क्लियर।
प्यारा क्वेश्चन है ये। इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में बनने के सबसे ज्यादा चांसेस हैं, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में ये क्वेश्चंस हैं, ठीक है। चलें आगे, ये हो गया हमारे पास एक और क्वेश्चन। आगे अगर बात करें, इसके बाद होते हैं ए वाले कुछ क्वेश्चन शुरू, मतलब कि अभी तक तो सिंपल एक्स चल रहा था या सिंपल अंदर त्रिकोणमिति फलन चल रहा था, अब कुछ ए के साथ है, जैसे ये ए के साथ है, ये ए के साथ है, अब कुछ ये इस ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन अभी करेंगे, ये शायद विविध प्रश्नावली में दिया गया है, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है। ये इस प्रकार के जो क्वेश्चन है, अब इनको प्रैक्टिस में लाते हैं कि जब हमारे पास किसी क्वेश्चन में ए आ जाए, यहाँ पर ए की जगह पर पी भी लिख सकता है, वो बी भी लिख सकता है, वो क्यू भी लिख सकता है, कोई भी कांस्टेंट वैल्यू हो सकती है, ठीक है। कोई भी ए जो हमारे पास होगा कांस्टेंट, लिखा भी है यहाँ पर कि mod x less than a, उस पर नहीं ज्यादा कंफ्यूज होना कि सर ये mod x less than a की वैल्यू का मतलब क्या है, उस पर ज्यादा नहीं जाना। लेकिन जब इस पैटर्न के क्वेश्चन होंगे तो हमें कैसे करने हैं, देखो जैसे कि अभी तक जो हमने जैसे पिछला क्वेश्चन किया इसमें कहीं पे ए नहीं था, इससे पहले वाला भी किया उसमें भी कहीं ए नहीं था। तो आप जब इस प्रकार के क्वेश्चंस करोगे जिसमें तुम्हें ए दिखेगा, जैसे ये क्वेश्चन है, इसके बाद वाला जो क्वेश्चन है इसमें भी ए दिख रहा है, तो आप जब इस पैटर्न के क्वेश्चन करते हो तो आप ये एज्यूम करो कि यहां पर ए है ही नहीं। जैसे आप अभी तक पिछले क्वेश्चंस कर रहे थे सेम उसी पैटर्न से मानो। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर ऐसा क्वेश्चन होता कि यहां पर ए नहीं होता, ए मतलब कि या फिर ए बराबर ऐसा मान सकते हो कि ए बराबर वन है, सीधी बात है, ए बराबर वन है। कभी भी ऐसा क्वेश्चन है आप ए की वैल्यू वन रखो और सेम उसी पैटर्न से क्वेश्चन सॉल्व करो जैसे अभी तक कर रहे थे कि अगर सर ए की जगह वन होता तो हम एक्स की जगह क्या रखते, हमें एक्स की जगह ही रखना है, तो इस केस में एक्स की जगह तुम क्या रखते हो, one minus sine square theta cos square theta मिल जाता है कि हम यहां से one minus sir sine square theta रख सकते हैं, एक्स की जगह हम साइन थीटा रख लेते हैं। तो सेम उसी प्रकार हम क्या करेंगे, यहां पर एक्स बराबर हम साइन थीटा रख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर ए है तो आपको कैसे करना है वो मैं बता देता हूं, बस आप कुछ नहीं करोगे। यहां पर जैसे आपने माना कि माना x बराबर साइन थीटा, बस साइन थीटा के साथ एक ए और ले लेना बस, और कुछ नहीं करना है। जब भी आप जैसे अभी तक मान रहे थे सेम उसी पैटर्न से हमें मानना है कि हम यहां पर साइन थीटा रखेंगे तो one minus sine square theta cos square theta हो जाएगा, उससे कुछ ना कुछ फार्मूला आगे बनेगा, साथ में ए और एक गुणा में ले लेना, बस उसी पैटर्न से क्वेश्चन सॉल्व होगा हमारा। अब आगे देखो कैसे क्वेश्चन वैसे ही आसान हो जाएगा। Tan inverse x upon x की जगह तुम क्या रखोगे, ए साइन थीटा। यहां से ऐसा करते हैं कि थीटा की वैल्यू तो निकाल ही लेते हैं, आगे काम भी आती है हम लोगों की। तो यहां से अगर हम थीटा की वैल्यू निकाल लें तो ये हो जाएगा ए को पहले इस साइड भेज दो तो x upon a equal to sine theta. तो यहां से थीटा बराबर हम लिख सकते हैं साइन inverse एक्स बटे ए। इसका आगे हम यूज करेंगे थीटा को जब सब्स्टिट्यूट करते हैं। अब यहाँ पे हो गया साइन थीटा बटे में हमारे पास क्या है, बटे में हो जाएगा अंडर रूट के अंदर A square minus x की जगह ए साइन थीटा रखेंगे तो a square sine square theta. अब कमाल की बात देखो एक कि ए स्क्वायर यहां भी है यहां भी है, दोनों से ए स्क्वायर रूट से बाहर लोगे तो ए कॉमन आ जाएगा और ऊपर वाले ए से कैंसिल होगा, सीधी बात ये। तो ये हो गया ए साइन थीटा और बटे में रूट से बाहर जैसे ही ए आएगा तो ये ए स्क्वायर है, रूट के बाहर आएगा तो ए हो जाएगा one minus sine square theta. A से ए का काम खत्म, यहां से क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा टेन inverse साइन थीटा और one minus sine square theta हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ये हो जाएगा अंडर रूट के अंदर कॉस स्क्वायर थीटा। स्क्वायर से रूट को हटा लेंगे। क्वेश्चन सेम पैटर्न से चल रहा है, ए जो आएगा वो कहीं ना कहीं कैंसिल होगा बस, और कुछ नहीं है। ऊपर तो साइन थीटा ही, नीचे स्क्वायर से रूट हटा लिया तो कॉस थीटा बचा और sine theta upon tan theta हो गया, sine theta upon cos theta हो गया टेन थीटा। थीटा से थीटा को समझ लिया, टेन से टेन को समझ लिया, केवल बचा थीटा। थीटा की जगह वैल्यू रख दो, क्या है थीटा की वैल्यू, ये सर है sine inverse x upon a, sine inverse x upon, तो यही हमारे पास इसका आंसर हो जाएगा। That's clear, ये आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेम उसी पैटर्न से क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं जैसे अभी तक कर रहे थे, बस यहां पर मल्टीप्लाई में ए ले लिया है और कुछ नहीं किया। ए लेने से ए जो ऊपर है नीचे है वो कहीं ना कहीं ए कॉमन आकर कैंसिल होएगा, सेम पैटर्न से क्वेश्चन चलेगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन पक्का मिलना ही है यार, उसमें कोई शक नहीं है कि ऐसा क्वेश्चन आना ही नहीं, आना ही है, कंफर्म है कि आएगा, ठीक है। वो आप किसी भी बोर्ड से पढ़ रहे हो लेकिन क्वेश्चन ऐसा मिलेगा ही, बाकी कोई दिक्कत की बात नहीं। चले आगे अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। छठे के बाद इसी पैटर्न का एक क्वेश्चन और करते हैं। एक क्वेश्चन और है हमारे पास, टेन inverse के अंदर कुछ लिखा हुआ है, अगर तुम इसको ध्यान से इस पैटर्न को देखोगे अब तुम्हें ये दिखने लगे होंगे पैटर्न कि टेन inverse के अंदर जो लिखा है वो कुछ टेन थ्री थीटा का फार्मूला लिखा है। अगर तुम यहां पर समझो ए ना होता, ए की जगह सिंपल वन मानेंगे वही काम करेंगे, ए की जगह तुमने वन लिया और एक्स की जगह तुमने अगर टेन थीटा रख दिया तो tan theta minus tan cube theta upon, यहां पर तो ए की जगह वन हो जाएगा, वन माइनस थ्री, ए की जगह वन, ये टेन स्क्वायर थीटा। ये किसका फार्मूला यार, ये टेन थ्री थीटा का फार्मूला नहीं लिखा है, ये तुम्हें अब स्पष्ट दिख रहा होगा कि यहां पर अगर x की जगह हम टेन थीटा मान लें तो ये सिंपल टेन थीटा का फार्मूला है, ए के ऊपर ध्यान नहीं ना दो अभी। ये मान लो कि x की जगह तुमने टेन रखा और सीधा टेन थ्री थीटा का फार्मूला लिखा है। अब a है तो साथ में हम टेन थीटा मान रहे हैं तो साथ में उसके गुणे के a मान लेंगे, a की वैल्यू वन रख के हमने मान लिया कि a यहां पर था ही नहीं, अब a है तो a tan theta ले लो बस। यहां से क्या लिखोगे, माना, पहली लाइन क्या लिखोगे, माना x बराबर a tan theta, क्योंकि टेन का फार्मूला दिख रहा है, साइन का कोई ऐसा फार्मूला नहीं है कि three sine theta sine cube theta one minus three sine square theta, ऐसा कोई फार्मूला नहीं है, कुछ नहीं होगा उससे, टेन थीटा ही रखना पड़ेगा। अब यहां से x अपॉन ए हो गया, ये हो गया टेन थीटा, तो थीटा की वैल्यू यहां से हम लिख सकते हैं tan inverse x upon a, जो आगे हमें यूज करनी पड़ती है। लिख लिया। अब यहां पर वैल्यू रखो, क्वेश्चन पे आ जाओ, tan inverse थ्री ए स्क्वायर की जगह ए स्क्वायर रखा रहने दो, एक्स की जगह तुम ए टेन थीटा रख दो, एक्स की जगह तुमने रख दिया ए टेन थीटा, यहां से हो गया माइनस का ए टेन थीटा का होल क्यूब, क्योंकि यहाँ पे एक्स की जगह रखोगे एक्स का क्यूब है तो होल क्यूब हो गया। मैं एक एक स्टेप वाइज चल रहा हूं ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए। ए क्यूब की जगह ए क्यूब रहने दो, minus three a tan x की जगह हो जाएगा फिर ए टेन थीटा, तो यहां पर रख दो ए टेन थीटा और इसका आ गया होल स्क्वायर। क्लियर बात? अब देखो क्या बन गया, ये बन गया हमारे पास, थोड़ा सा ऊपर से देखो ये हमारे पास हो गया टेन inverse ए स्क्वायर और ये ए मिलकर ए क्यूब हो जाएगा, तो three a cube tan theta minus a का क्यूब हो जाएगा यहां से और ये हो जाएगा tan cube theta upon a cube तो है ही, इसका अंदर गुणा करोगे तो यहां से देखो ये ए का स्क्वायर हो जाएगा, ए स्क्वायर ए के साथ गुणा होगा तो ए क्यूब हो जाएगा, तो थ्री ए क्यूब और ये हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा, ये हमारे पास आ जाएगा यहां से। अब तुम देखो ए क्यूब ऊपर से भी कॉमन है, ए क्यूब नीचे से भी कॉमन है, ए क्यूब से ए क्यूब कैंसिल हो जाएगा, वो होना ही था कैंसिल यार, उसके बगैर काम चलेगा नहीं, क्योंकि जब तक ए क्यूब हटेगा नहीं तब तक फार्मूला बनेगा नहीं। तो आपने ए क्यूब ऊपर से कॉमन लिया तो अंदर क्या बचा, tan theta, tan theta minus का टेन क्यूब थीटा, बटे में हमारे पास क्या आ गया, यहां से भी ए क्यूब कॉमन लिया तो वन माइनस हो गया थ्री टेन स्क्वायर थीटा, ठीक, यहाँ पे थ्री भी है तो थ्री भी लगा लेना भाई, थ्री यहाँ पर भी। ए क्यूब से ए क्यूब का काम खत्म, अब बचा टेन inverse, फिर से फार्मूला लिख देते हैं, थ्री टेन थीटा माइनस का tan cube theta upon one minus three tan square theta, ठीक, ये टेन थ्री थीटा का फार्मूला लिखा है, टेन inverse हो गया सर ये टेन थ्री थीटा, टेन से टेन का काम खत्म, ये बचा थ्री थीटा, थीटा की जगह वैल्यू रख दो, यहां से हमने निकाली रखी है, तो आ जाएगा three tan inverse x upon a, that's your right answer, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है सभी को? इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन और बहुत आसान है अगर आप एक बार ये पैटर्न समझ लेते हो। सिर्फ फार्मूले त्रिकोणमिति के याद रखने हैं, इलेवेंथ के फार्मूले हर जगह काम आ रहे हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि यहाँ पर अंदर किस प्रकार का पैटर्न बनना है। यहाँ पर एक्स की वैल्यू तुम रखो, अलग अलग वैल्यू रखकर देखो, लेकिन जब फार्मूला होगा तभी तो वैल्यू वो सूट करेगी। अब यहाँ पर तुम अगर टेन थीटा रख दे तो कुछ होगा नहीं, उसे ए टेन थीटा रख दे तो one minus a tan theta रखोगे, one minus tan square theta बन जाएगा, कोई फार्मूला ही नहीं है, फंस जाओगे। साइन कॉस टेन में बदलोगे कुछ आगे जाके फंस जाओगे, सॉल्व ही नहीं होगा कभी। तो ऐसा पैटर्न बनाना जो तुम्हें लगेगा कि अगले स्टेप में कुछ ना कुछ अच्छे से सॉल्व होने लगेगा, तुम्हें लगेगा कि वो कुछ अच्छा पैटर्न बनता जा रहा है, वो आगे सॉल्व होता जा रहा है, खुद ही से महसूस हो जाएगा, खुद ही दिखने लगेगा। तो उसी अकॉर्डिंग हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। ये बेसिकली हमारे पास वो क्वेश्चंस हैं जिनमें हम एक्स की जगह कुछ रखते हैं।
एक बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उसको मैं स्टार्ट करना चाहता हूं। ये वाला जैसे क्वेश्चन है, दसवां नंबर क्वेश्चन है, टेन inverse क्वेश्चन हमारे पास दिया गया, ये टेन inverse है, टेन inverse ब्रैकेट के अंदर है वन वन प्लस एक्स। ऐसे ही एक क्वेश्चन और दिया गया है, वो कॉट के पदों में, सेम इसी पैटर्न का क्वेश्चन है, वहां पे टेन की जगह कॉट लिखा है। क्वेश्चन वैसे ही सॉल्व होगा जैसे ये सॉल्व होगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के काफी तरीके, दो तीन तरीके हो सकते हैं। हम लोग सबसे आसान वाले तरीके से करेंगे जिससे सबसे आसान वे में ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। एक तरीका तो ये हो सकता है कि जब भी तुम्हें अंडर रूट दिखता है तुम सबसे पहले परिमेयकरण पे जाते हो। काय पे कि हम सर इसके संयुग्मी से अंश और हर में गुणा करें, परिमेयकरण करें, हर से रूट हटाने के लिए क्या करें, जो हर का संयुग्मी है इससे ऊपर नीचे गुणा कर दें तो रूट हट जाएगा। और आप ये तरीका लगाओगे तो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, आंसर भी आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपने हर का परिमीकरण करोगे, आगे एक्स में कुछ सॉल्व होता चला जाएगा और आगे कुछ ऐसा पैटर्न बन जाएगा कि एक्स में आप कोई वैल्यू रखोगे और डायरेक्ट ये आंसर आपका आ जाएगा। हमें सिद्ध करना ये भी दे रखा है, क्या सिद्ध करना, आप एक्स की वैल्यू रखोगे और कुछ ना कुछ बन जाएगा पैटर्न। एक और तरीका है, मैंने जब भी बताया है कि तुम्हें x के साथ वन दिखे या cos के साथ वन दिखे, दोनों बातों का मतलब सेम ही है। अगर x के साथ वन है तो x की जगह cos रखो, क्योंकि cos में दो फार्मूले हैं हमारे पास cos to theta में, या हम cos theta भी रखेंगे तो भी दो फार्मूले, हाफ एंगल वाला लग जाएगा, जिसमें एक में साइन होता है एक में cos होता है, और दोनों में अगर चाहे प्लस के साथ, क्योंकि हमें ऐसा पैटर्न रखना है। देखो यहाँ पे x plus जो वन प्लस एक्स है, मतलब वन के साथ प्लस लगा है और एक वन के साथ माइनस लगा है, वन माइनस एक्स, मतलब वो प्लस वाले फार्मूले को भी सूट करे और माइनस वाले फार्मूले को भी सूट करे। ऐसा x का मान रखो कि वो प्लस वाले वन को भी खत्म करे और माइनस वन वाले x को भी खत्म करे, वन को भी। तो आपको पता है कि कॉस में ऐसे दो फार्मूले हैं, कॉस टू थीटा के दो फार्मूले हैं, कि हमें पता है कि सर हमारे पास एक two cos square theta minus one हो जाएगा, एक one minus two sine square theta होता है। दोनों फार्मूले में x की जगह आप अगर कॉस थीटा रखते हो तो वन दोनों जगह से आप कैंसिल कर सकते हो। तो वन का दुश्मन कौन, सिंपल कॉस। अगर आप कॉस रख दोगे तो वन का काम खत्म हो जाएगा, चाहे दोनों में से कोई फार्मूला, चाहे वन प्लस का हो चाहे माइनस का हो, दोनों तरीके से वो खत्म हो जाता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, मैं वही यूज करता हूं। एक तो परिमेयकरण वाला तरीका है, आप ट्राई कर सकते हो, वो थोड़ा हो सकता है एक आध परसेंट लेंदी हो जाए इससे, लेकिन क्वेश्चन आसान होगा, इससे क्वेश्चन ये और आसान होगा और कुछ पिछला हम इससे कनेक्ट कर पाएंगे, इस वजह से हम ये क्वेश्चन इस तरीके से करना चाह रहे हैं। देखना भी क्या होगा, जैसे ही आप यहां पर क्या करते हो, हमने लिखा कि माना x बराबर कॉस थीटा, आप कॉस थीटा ना मानकर कॉस टू थीटा भी ले सकते हैं, क्योंकि कॉस थीटा लेंगे तो यहां पे हाफ एंगल वाले फार्मूले लगाने पड़ेंगे, two cos square theta by two लिखना पड़ेगा। आप टू थीटा लोगे तो सीधा सिंपल सिंपल वाले फार्मूले लेंगे, तो सीधा ऐसा करो x बराबर कॉस टू थीटा ले लो, ठीक। बाकी हमें थीटा की आगे जरूरत पड़ती है तो ऐसा करते हैं कि यहां से थीटा की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो टू थीटा बराबर कितना हो गया, cos inverse एक्स, और यहां से थीटा बराबर क्या आ जाएगा, थीटा बराबर आ जाएगा one by two cos inverse x. ठीक, ये थीटा की वैल्यू आ गई। अब यहां पर रखना शुरू करो, मैं रखता हूं टेन inverse ब्रैकेट में one minus one plus cos two theta, क्योंकि वन कॉस टू थीटा सीधे रखेंगे तो हाफ एंगल नहीं बनेगा, सीधे one minus two sine square theta या two cos square theta minus one वाला सीधा फार्मूला होता है, सीधे आप लिख दोगे। वैसे आपको हाफ एंगल लिखना पड़ता, आंसर उससे भी आ जाएगा, परेशान नहीं होना कि अगर कॉस थीटा मान के चलेंगे तो क्या नहीं आएगा, आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। One minus cos two theta बटे में हमारे पास one plus cos two theta और प्लस का, अच्छा ऊपर प्लस है, ऊपर माइनस है, नीचे प्लस है, one minus cos two theta. अब ध्यान से देखो, one plus cos two theta की जगह क्या रख सकते हो, टू कॉस स्क्वायर थीटा, सीधे रख सकते हो टू कॉस स्क्वायर थीटा, पता है ना, अंडर रूट के अंदर सीधे आ जाएगा two cos square theta minus one minus cos theta के अंदर टू साइन स्क्वायर थीटा। याद है ना यार, ये तो नहीं लिखना पड़ेगा, ये फार्मूले तो याद होंगे ना कि कॉस टू थीटा बराबर होता है sir two cos square theta minus का वन, माइनस वन इस साइड लाओ तो क्या हो जाएगा cos two theta plus one equal to direct हो जाएगा टू कॉस स्क्वायर थीटा, याद है ना। तो इसी की जगह हमने सीधा one plus cos two theta की जगह रख दिया टू कॉस स्क्वायर थीटा। ऐसे ही जो हमारे पास कॉस टू थीटा बराबर दूसरा फार्मूला होता है one minus two sine square theta, ठीक, तो आप इसको इस साइड लाओ, उसको उस साइड ले जाओ, तो ये हो गया टू साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos two theta. तो one minus cos two theta की जगह हमने क्या रख दिया, टू साइन स्क्वायर थीटा। यही दोनों फार्मूले यूज हुए। अब ये यार बताने की बातें नहीं है, ये हमें पता होना चाहिए भाई, ठीक है। अब चलते हैं आगे, ब्रैकेट में हमारे पास यहां से अंडर रूट के अंदर आ गया, यहां पर भी हो जाएगा two cos square theta plus यहां पर भी हो जाएगा टू साइन स्क्वायर थीटा। कितना प्यारा पैटर्न बन जाएगा देखना। कॉस स्क्वायर से रूट हट जाएगा, लेकिन टू पहले बाहर लेना पड़ेगा, तो रूट टू दोनों से बाहर ले लो, ठीक। रूट टू अंश में भी बाहर आएगा, रूट टू हर में भी बाहर आएगा, रूट टू कैंसिल होगा, देखना बहुत प्यारा पैटर्न बन जाएगा, एक ही बार में आंसर आएगा। रूट टू हमने बाहर ले लिया, कॉस स्क्वायर थीटा मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, ये हमारे पास हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, लिख देता हूं, एक स्टेप की बात है भाई, तुम लोग कहोगे कॉस स्क्वायर थीटा माइनस, यहां से भी रूट टू पूरे से बाहर ले लेते हैं सीधा, रूट टू सीधा बाहर हुआ, अंडर रूट के अंदर कॉस स्क्वायर थीटा माइनस का अंडर रूट के अंदर साइन स्क्वायर थीटा, ठीक, ब्रैकेट बंद। यहां से भी रूट टू बाहर हुआ, अंडर रूट के अंदर कॉस स्क्वायर थीटा प्लस का अंडर रूट के अंदर sine square theta. Root से रूट टू का काम खत्म, ये आ गया टेन inverse, स्क्वायर से रूट का काम खत्म, ये आ गया कॉस थीटा माइनस का साइन थीटा upon cos theta plus का साइन थीटा। कुछ याद आया? कुछ याद आया भाई? ये अभी यार ये क्वेश्चन सॉल्व किया पीछे, कहाँ गया भाई? Tan inverse cos x minus sine x upon cos x plus sine x, x की जगह यहाँ पे थीटा है, सेम पैटर्न का क्वेश्चन है, मैं आगे नहीं सॉल्व करूंगा, आपको पता है कि इसको सॉल्व करोगे तो pi by four minus x आ जाएगा। सेम क्वेश्चन है, आप यहाँ पे देखो थीटा है, बस वही क्वेश्चन है सेम। कहाँ गया ये? Cos theta minus sine theta upon cos theta plus sine theta. आप कॉस थीटा से बात करोगे आगे टेन का फार्मूला बनेगा, मैं डायरेक्ट आंसर लिख रहा हूं यहाँ पर, आंसर इसका क्या आएगा? पाई बाई फोर माइनस का एक्स। आप एक्स की जगह वैल्यू रख दो, एक्स हमारे पास क्या है? एक्स हमारे पास है वन बाई टू, अभी निकाला कॉस inverse एक्स। यही तो प्रूफ करना है, देखो यही प्रूफ करना है। मैं डायरेक्ट आंसर लिख दिया हूं, ये आपको पता है, मैंने पीछे कराया है, देख लेना भाई, लिख देता हूं यहाँ पे, पीछे सॉल्व है, ठीक, पीछे क्वेश्चन अभी सॉल्व किया है, सेम पैटर्न का क्वेश्चन आराम से कर लोगे। सेम पैटर्न का क्वेश्चन बन गया, आपको पता है कि यही क्वेश्चन अभी हमने पीछे कराया हुआ है, तो आराम से आप सारे लोग क्वेश्चन वो कर लोगे, ठीक है ना। कोई डाउट तो नहीं किसी को? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सेम पैटर्न का क्वेश्चन एक कॉट में भी है, वो भी आप क्वेश्चन एक बार ट्राई करना, इसी पैटर्न से सॉल्व होगा, बाहर कॉट होएगा, आगे बदल लेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा चेंज आएगा। अरे सॉल्व यहां तक तो ऐसे ही होएगा, यहाँ पे कॉट चल रहा होगा, इधर टेन बनेगा, जब अंदर टेन का फार्मूला बनेगा टेन को कॉट में बदल लेना, कॉट से कॉट को समझ लेना, बस pi by two minus x करना होगा, सिंपल आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, बस सेम पैटर्न से चलेगा, इसी पैटर्न से वो भी क्वेश्चन चलेगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मैं स्टार मार्क कर देता हूं, सारे लोग को ये क्वेश्चन तो लगाने ही है भाई, इसमें तो कोई शक नहीं, ठीक। लॉन्ग में बनेगा क्वेश्चन, क्योंकि आधा तो यही हुआ, अभी आधा में करना बाकी है, तो लॉन्ग में ही बनेगा क्वेश्चन। ये हो गया हमारे पास सरलतम रूप में व्यक्त करने वाले क्वेश्चंस, जिनको हमें सरल रूप में व्यक्त करना होता है या किसी क्वेश्चन को सिद्ध करना होता है। इस पैटर्न के क्वेश्चन हमने काफी लगा लिए हैं, मैक्सिमम मैंने क्वेश्चंस करा दिए हैं। अभी कुछ क्वेश्चन और करेंगे, थोड़ी देर और रुकना है अपना, थोड़ा देर और चलेगा, लगभग आधे घंटे, लगभग चालीस मिनट और चलेगा लेक्चर, इतनी देर में हम लोग फिनिश कर लेंगे, ठीक है। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं आगे नई चीजों की। कुछ नई चीजों में कुछ फार्मूले हमें सीखने हैं और जैसे कि क्वेश्चन ये दिया गया है, इस प्रकार के क्वेश्चन है जो आपने जैसे tan inverse x plus tan inverse y का भी फार्मूला कहीं नहीं यूज किया है, उसका डायरेक्ट क्वेश्चन अपने में दिया भी नहीं गया, लेकिन मैंने ऐसे क्वेश्चंस कराए भी हैं वैसे कि आपके पास tan inverse x plus tan inverse y equal to ten में कुछ प्रूव करना हो, वैसे मैं इसमें करा दूंगा कुछ क्वेश्चन। यहाँ पे क्वेश्चन है sine inverse x plus sine inverse y, ऐसे ही आ सकता है cos inverse x plus cos inverse y, cos inverse x minus cos inverse y. इसके डायरेक्ट हमारे पास फार्मूले हैं, वैसे विदाउट फार्मूले भी वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं, लेकिन मैं दोनों तरीके से बता दूंगा, लिख लेते हैं, लेकिन फार्मूले अगर दिए गए हैं बुक में तो लिख लेते हैं। Sine inverse x plus sine inverse y का फार्मूला होता है हमारे पास sir, sine inverse साइन inverse x bracket में one minus y square plus का वाई ब्रैकेट में one minus x square. Same pattern का हमारे पास फार्मूला होता है साइन inverse x minus के साइन inverse वाई का। सेम पैटर्न का हमारे पास एक और फार्मूला होता है जहां पे बस यहां पे माइनस होगा, यहां पे माइनस होगा तो यहां पर भी माइनस होगा, बस सेम पैटर्न का सॉल्व। ठीक, ऐसे ही कॉस में एक फार्मूला होता है कि कॉस inverse एक्स प्लस का कॉस inverse वाई। ये आपको फार्मूले उसी तरह लगेंगे जैसे sine sine A plus B का होता है कि sine A cos B plus का कॉस ए साइन बी, उसी पैटर्न का फार्मूले हैं, बस उसी पैटर्न पर है, आप याद करने में बहुत आसानी रहेगी। तो ये हो जाएगा कॉस inverse, ये होता है एक्स इंटू वाई, यहाँ जब प्लस है तो यहाँ पे माइनस आएगा, तो यहाँ से हो जाएगा अंडर रूट के अंदर one minus x square under root के अंदर वन माइनस वाई स्क्वायर। ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं। सेम पैटर्न का हमारे पास एक और फार्मूला है कॉस inverse एक्स माइनस के कॉस inverse वाई का। यहाँ पे बस सिंपल चेंज क्या होगा, ये चेंज होगा कि ये एक्स वाई है, यहाँ पर प्लस हो जाएगा, इसका फार्मूला बाकी सेम रहेगा। ठीक, ये हमारे पास चार फार्मूले हैं, sine inverse x plus sine inverse y plus cos inverse x plus cos inverse y. इस पर आधारित कुछ क्वेश्चंस हम करेंगे। ठीक, इसके अलावा भी ये मतलब क्वेश्चन डायरेक्ट हम फार्मूले से तो लगा ही सकते हैं। ये क्वेश्चन जो जैसे sine inverse x sine inverse y लगाएंगे तो आंसर हमारा कुछ साइन में ही आएगा। आपको पता है कि साइन inverse साइन inverse लगाओगे तो ये कुछ फार्मूला जो लगेगा वो साइन में ही आंसर देगा, साइन inverse में कोई आंसर आएगा उसको फिर टेन में बदलना पड़ेगा। तो टेन में बदलने का तरीका क्या है, वहां पर हम पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करते हैं। उसको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहता हूं, एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं, एक एग्जांपल लेके इधर ही एक्सप्लेन कर लेता हूं। मान लो आपके पास क्या है, मान लो आपके पास ये दिया गया है, जैसे हमने इसको क्वेश्चन को सॉल्व किया और हमारे पास यहां से आ गया साइन inverse, मान लो तीन बटे पांच आ गया, ठीक, कि साइन inverse तीन बटे पांच निकल के आया। अब इसे आपको क्या करना है, टेन inverse में बदलना है कि टेन inverse में ये कितना होएगा ये हमें बताना है, टेन में वैल्यू क्या आएगी वो हमें बताना है। तो इसको हम पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करेंगे। कैसे, आपने मान लो यहां पर क्या किया, इसके बराबर अगर हम ऐसा करें कि इसके बराबर हमने माना थीटा, तो यहां से क्या हो जाएगा, साइन थीटा बराबर आ जाएगा, ऐसे लिख लेते हैं, तीन बटे पांच बराबर हो जाएगा, ये पांच है, साइन थीटा। अब आपको पता है कि साइन थीटा बराबर क्या होता है, ये होता है सर लंब बटे कर्ण। आपको एक त्रिभुज बनाओ, सिंपल सा एक त्रिभुज बनाया आपने पाइथागोरस प्रमेय के लिए। ये आपको पता है 90 डिग्री होता है, 90 डिग्री के सामने वाली भुजा हमारे पास कर्ण होती है, ठीक है। ये हमारे पास आधार है और ये हमारे पास लंब है, सीधी सी बात समझो, ठीक। अब आपको पता है कि ये थीटा है, आपको अगर ये तीन बटे पांच पता है, लंब और कर्ण हमें पता है कि लंब हमारे पास तीन है, कर्ण हमारे पास पांच है, तो आधार हम बता सकते हैं ना कि आधार चार आएगा, तीन और पांच के साथ चार आएगा, ये तो नहीं कराना पड़ेगा ना, तो आधार क्या आएगा, चार। अब आपको पता है कि सर टेन थीटा बराबर हम लिखते हैं, क्या लिखते हैं, टेन थीटा बराबर होता है सर लंब बटे आधार, लंब बटे आधार। अब सीधा आ गया टेन थीटा बराबर लंब हमारे पास कितना है तीन, आधार कितना है चार, तो थीटा बराबर सीधा कितना आ गया टेन inverse तीन बटे चार। मतलब हमने जो साइन में हमारे पास थीटा बराबर तीन inverse तीन बटे पांच था, उसको हमने टेन में कैसे बदल लिया, टेन inverse तीन बटे चार, सिर्फ पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करके। तो अगर साइन में आंसर आ रहा है और हमें इक्वल में टेन में प्रूव करना है तो हम उसको टेन में बदल सकते हैं। अरे साइन से टेन में बदला है, इसको कॉट में बदल सकते हो, इसको कॉसेक में बदल सकते हो, इसको सेक में बदल सकते हो। अगर आपके पास लंब कर्ण आधार तीनों चीजें हैं तो आप किसी भी त्रिकोणमितीय अनुपात में बदल सकते हो। तो ऐसे क्वेश्चन जब दिए जाए कि मान लो ये साइन में दिया गया है, अब एक तरीका तो यही हमने साइन का फार्मूला लगाया, साइन में कुछ बना उसको हमने टेन में बदल दिया तो ये हमारे पास आंसर प्रूव हो जाएगा। एक तरीका और भी हो सकता है, अगर हमें ये फार्मूला कहीं पे याद नहीं आया मान लो, तो भी हम इसी तरीके से पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, सिर्फ एक फार्मूला याद करके टेन वाला, कि इस साइन को भी टेन में बदला, इस साइन को भी टेन में बदला और फिर tan inverse x plus y का फार्मूला लगाया और टेन में ही प्रूव कर दिया। तो दोनों तरीके से आंसर के पूरे मार्क्स मिलेंगे। बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं कि सर फार्मूला लगाना ही पड़ेगा। अगर फार्मूला याद है तो अच्छी बात है, फार्मूला लगाओ, जो साइन में बदले उसको टेन में बदल दो। नहीं याद है, भूल गए हैं, दिमाग में से उतर गया है किसी चीज वजह से, लेकिन टेन वाला तो याद है ना, तो टेन का फार्मूला सिंपल भी होता है और वो याद करने में भी आसान है और हमें पता भी रहता है। तो इसको भी हम टेन में बदल लेंगे, इसको भी बदल लेंगे, क्योंकि ये पाइथागोरस हम स्टार्टिंग से लगाते रहे ना, इसमें हम नहीं कंफ्यूज होंगे, क्योंकि नाइन्थ क्लास से ये पाइथागोरस पर हमें लगा रहे हैं। हमें पता है कि साइन है ये लंब बटे आधार, ये लंब बटे कर्ण है, तो हम आधार निकालेंगे, यहाँ भी लंब बटे कर्ण है, यहाँ भी आधार निकालेंगे, इसका भी टेन में बदल लिया, इसको भी टेन में फार्मूला लगाया, टेन में ही आंसर आ जाएगा और प्रूव हो जाएगा, एक भी नंबर नहीं कटेगा, पूरे मार्क्स मिलेंगे। मैं इसको दोनों तरीके से कर सकता हूं, तो मैं बता देता हूं कैसे करना है। मान लो पहले मैं फार्मूला ही यूज करता हूं, आपको फार्मूला पता है, आपने सीधा फार्मूला लगाया, मैं डायरेक्ट फार्मूला लिख नहीं रहा हूं या लगा रहा हूं फार्मूला। ये फार्मूला जब भी तुम कहीं यूज करोगे, कोई भी फार्मूला यूज करोगे, जरूर ब्रैकेट में साइड में लिखोगे कि sine inverse x plus sine inverse y का हमने फार्मूला यूज किया, उसी के मार्क्स हैं। देखो मार्क्स कटने नहीं चाहिए, आधा मार्क्स भी अपना नहीं कटना चाहिए कि सर आधा मार्क्स इस वजह से कट गया, मैंने लिखा नहीं, मुझे पता था, तो लिखना चाहिए ना, वहां पे लिखना है वो फार्मूला। ठीक है, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, साइन inverse हमारे पास हो जाएगा आठ बटे सत्रह अंडर रूट के अंदर वन माइनस तीन बटे पांच का होल स्क्वायर, तीन बटे पांच का होल स्क्वायर प्लस का तीन बटे पांच अंडर रूट के अंदर वन माइनस आठ बटे सत्रह का होल स्क्वायर। ठीक है ना, यही तो होता है sine inverse x minus one under root के अंदर one minus y square plus y under root के अंदर वन माइनस एक्स स्क्वायर। सीधा फार्मूला लगाया, साइन inverse आठ बटे सत्रह, ये कितना हो जाएगा नौ बटे पच्चीस, पच्चीस से कम पच्चीस से तीन नौ चले जाएंगे, मतलब सोलह बटे पच्चीस। मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, तीन बटे पांच ऐसे रहने दो, इसको तो सॉल्व करना पड़ेगा भाई, इसको मैं कर देता हूँ यार, इसको भी नहीं डायरेक्ट लिखना चाहिए था फिर, चलो कोई नहीं। वन माइनस अठी अठी होता है चौंसठ और सत्रह का स्क्वायर कितना होता है, अठी सत्रह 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 पचास दो सौ नवासी, हाँ टू एट्टी नाइन, दो सौ नवासी होता है, ठीक। ये दो सौ नवासी होता है, ये हमारे पास हो गया साइन inverse आठ बटे सत्रह, ये हमें पता है कि चार बटे पांच हो गया सीधे प्लस का, ये है तीन बटे पांच, ये हमारे पास कितना बन जाएगा, इसको मैं भी डायरेक्ट लिख देते हैं, दो सौ नवासी माइनस चौसठ करेंगे दो सौ पच्चीस, दो सौ नवासी माइनस पच्चीस दो सौ पच्चीस बनेगा यार, इसको भी कोई बात नहीं। तो ये आ गया साइन inverse कितना हो गया, आठ चौको बत्तीस, सत्रह पना पाँच सत्ते पैंतीस, तब पाँच एकम पाँच, सत्रह पन्ना पंचानवे ना, कितना होगा, पंचानवे भी तो होगा यार। हम्म ठीक, पाँच पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच एकम पाँच तीन नौ, ठीक, पाँच तीन आठ, तब अपना पचासी, देख रहे हो कितनी मिस्टेक हो रही, आठ चौक बत्तीस और यहाँ पर आ गया पचासी प्लस, यहाँ पर आओ तीन बटे पाँच, मतलब ऊपर हो जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ पंद्रह तिया पैंतालीस और सत्रह पन्ना पचासी हो जाएगा ना, हाँ सत्रह पन्ना पचासी हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ से समझो क्या हो जाएगा, पचासी पैंतीस कितना बचा ये हमारे पास, ये आ गया हमारे पास साइन inverse बत्तीस सौ पैंतालीस हो गया हमारे पास, पाँच दो सात चार तीन सात, सतहत्तर बटे पचासी, सतहत्तर बटे पचासी आ गया भाई, ठीक। इसको अब टेन में बदलना पड़ेगा क्योंकि ऑप्शन में हमें टेन लाना है। अब तुम्हें पता है इसको फेयर में ही करोगे, कोई दिक्कत नहीं है, पाइथागोरस प्रमेय आप फेयर में ही लगाओगे। आप यहां से तुरंत पाइथागोरस प्रमेय के लिए एक छोटा सा त्रिभुज बनाना साइड में, समकोण त्रिभुज, आप यहाँ पे ऐसे लिखना, इसको तुम्हें पता है कि लंब है ये हमारे पास, तो लंब तुम लिखना सतहत्तर, कर्ण है तुम्हारे पास पचासी, ठीक। अब तुम इसको यहाँ पर आधार निकाल के दिखा देना कि आधार कितना है, ये आधार है, ठीक। आप यहां से लिखोगे कि आधार बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर सर पचासी का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर मतलब कि, और माइनस सतहत्तर का स्क्वायर, ठीक। तो यहां से आधार का स्क्वायर हमारे पास कितना आ जाएगा, आधार का मतलब मान कितना आ जाएगा, आधार की वैल्यू हमारे पास डायरेक्ट तुम निकालोगे छत्तीस ही आएगा, इसको सॉल्व कर लेना भाई, छत्तीस ही आएगी, परेशान ना होना, छत्तीस ही आएगी। तो आधार आ गया, आधार कितना आ गया हमारे पास सर, छत्तीस आ गया। अब साइन को टेन में लिखना, डायरेक्ट लिखो तुम टेन inverse क्या होता है, लंब बटे आधार, लंब कितना है सतहत्तर और आधार हमने कितना निकाला छत्तीस, डायरेक्ट आपका ये आंसर है, कोई सोचने समझने की बात ही नहीं। तो इस तरीके से तुम डायरेक्टली आंसर निकाल सकते हो। बात समझ में आई? अगर फार्मूला तुम्हें नहीं याद है तो तुम्हें यही काम पहले करना पड़ेगा जो काम हमने यहां पर किया है। आप यहां पर लिखोगे साइन inverse आठ बटे सत्रह को टेन में बदलोगे, इसको भी टेन में, फिर tan inverse x plus y का फार्मूला लगाओगे तो डायरेक्ट आ जाएगा, नहीं लास्ट में बदलना पड़ेगा।
याद है फार्मूला? फार्मूला वैसे टफ नहीं है, आसान है। फार्मूला याद करना ऐसी कोई दिक्कत नहीं, अगर याद है तो बहुत अच्छी बात है। फार्मूला याद रखो, इसको कैलकुलेट करो, ज्यादा कोई खास कैलकुलेशन नहीं, यहाँ पर थोड़ी सी कैलकुलेशन है, इसको सॉल्व कर लेना। ये तो कर ही लोगे, दशमलव में तो है नहीं, ये छत्तीस का ही बनेगी, बाद में देख लेना ना कि हमें छत्तीस लाना है, आप छत्तीस का स्क्वायर करके देखना, यही चीज बनेगी जो अंडर रूट में यहाँ पे दिया गया होगा, तो सेम आंसर आपके पास आ जाएगा। ठीक है, क्लियर सभी को? बहुत प्यारे क्वेश्चन है, ऐसा एक क्वेश्चन भी आने के सबसे ज्यादा चांसेस हैं जो इस पैटर्न का होगा। कभी दोनों साइन दोगे, कभी दोनों कॉस दे देगा कि दोनों ये कॉस में है, फिर आपसे कहो इधर कॉट में प्रूव करा ले, कहो इधर सेक में प्रूव करा ले, कहो कॉट में प्रूव करा ले, तो आप कॉस वाला फार्मूला लगा के आगे फिर वैसे ही पैटर्न में बदल लेंगे, बाकी तो कर ही लेंगे ना, फॉर्मेट सेम रहने वाला है। ठीक है, एक और क्वेश्चन करते हैं इस पे, जैसे बहुत प्यारा क्वेश्चन एक और है, जैसे ये क्वेश्चन है। अब इस क्वेश्चन में क्या दिक्कत है कि सर ये तो टेन में है, ये तो इधर एक सा है, कोई दिक्कत नहीं। अब इधर ये साइन में है, फिर ये कॉस में, मतलब तीनों अलग अलग दिए गए हैं, कोई भी दो एक सेम नहीं है। एक तरीका तो ये है कि इस साइन को हम कॉस में बदल लें तो cos inverse x cos inverse y का फार्मूला लगा लें, ठीक, फिर कॉस में आंसर आएगा, फिर कॉस को हमें टेन में बदलना पड़ेगा। दूसरा तरीका ये है कि इस साइन को छोड़ के इस कॉस को हम साइन में बदल लें तो sine inverse x sine inverse y का फार्मूला लगाएं, फिर साइन में बनेगा तो साइन को फिर टेन में बदलें। तीसरा तरीका बहुत मजेदार तरीका और सिंपल सबसे ज्यादा लगता है जो मुझे, कि इस साइन को भी टेन में बदलो, इस कॉस को भी टेन में बदलो, सीधा टेन का फार्मूला लगाओ, लास्ट में नहीं बदलना पड़ेगा। वैसे भी दो बार तो बदल ही रहे हैं हम, चाहे लास्ट में एक बार बदलो, एक बार स्टार्टिंग बदलो, चाहे दोनों बार स्टार्टिंग में ही बदल लो, फिर लास्ट में सीधा हमें बदलना नहीं पड़ेगा, सीधा हमारे आंसर आ जाएगा। तो वही काम करते हैं, पहले साइन inverse पांच बटे तेरह को टेन में बदलते हैं, फिर कॉस inverse तीन बटे पांच को भी टेन में बदलते हैं। जैसे पहले वाला अगर ले लें, साइन inverse तीन बटे पांच बटे पंद्रह, इसको टेन में बदल लें, पांच बटे तेरह, ठीक, त्रिभुज बनाओ सीधे साइड में छोटा सा, आपको पता है ये लंब होता है, ये कर्ण होता है, आधार क्या आएगा, डायरेक्ट लिख सकते हैं। वैसे आधार हमारे पास आठ आने वाला है क्योंकि तेरह तेरह में एक सौ उनहत्तर होता है और पचम पच्चीस होता है, कितना आएगा वन सिक्सटी नाइन माइनस पच्चीस करेंगे, आठ नहीं आएगा, वन फोर्टी फोर, बारह आएगा। आधार हमारे पास कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा सिंपल। तो आधार मैं डायरेक्टली यहाँ पर लिख रहा हूँ, वैसे आप जैसे लिखोगे वैसे ही मैं बता देता हूँ, नहीं तो आपको कंफ्यूजन होगा कि सर हम कैसे एग्जाम में लिखेंगे। ठीक, आपने आधार निकालना है, आप यहाँ पे छोटा सा लिख लेना कि आधार बराबर सर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर सीधा ये लिखना तेरह का स्क्वायर माइनस के पांच का स्क्वायर, ठीक, अंडर रूट के अंदर आ जाएगा वन फोर्टी फोर बराबर आ जाएगा बारह। तो आधार बराबर कितना आ गया बारह। आप डायरेक्टली यहां पर लिखना टेन inverse कितना आ जाएगा, लंब बटे आधार, लंब हमारे पास पांच है, आधार हमारे पास बारह है, तो ये बदल गया। ऐसे ही आपको दूसरे वाले का भी करना है तो करो, उसको भी करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन है नहीं।
ठीक, दूसरा वाला क्या है, दूसरा वाला है हमारे पास कॉस inverse तीन बटे पांच, कॉस inverse तीन बटे पांच। ये फेयर में ही करना है, कोई दिक्कत नहीं, रफ में नहीं करना है, ये फर फेयर में ही कर देना। कॉस inverse, कॉस क्या होता है, आधार बटे कर्ण, आधार हमारे पास है तीन, कर्ण है पांच, लंब इस बार हमें ज्ञात करना है। ठीक, लाल बटे कक्का तो पता ही है ना। अब हमें इस बार लंब अगर ज्ञात करना है तो लंब बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, लंब बराबर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर कर्ण का स्क्वायर, कर्ण मतलब पांच का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर मतलब तीन का स्क्वायर, पच्चीस माइनस नौ मतलब कि सोलह बराबर आ गया चार। तो लंब हमारे पास कितना आ जाएगा चार। इसको हम लिख लेंगे टेन में भी, इसको भी हम टेन में लिख लेते हैं, तो टेन inverse कितना हो जाएगा, लंब बटे आधार, तो लंब हमारे पास है चार, आधार है तीन, तो टेन inverse चार बटे तीन आ जाएगा। ये भी हमने टेन में बदल लिया, ठीक, दोनों टेन में बदल लिए। अब सीधा फार्मूला लगा दो, आरएचएस उठाओ, सीधे आरएचएस उठाओ, सीधे ही तो करना है। आपने आरएचएस उठाया, यहीं से आरएचएस लिखना चाहिए था बेसिकली, कि हमने यहीं से आरएचएस ले लिया था। ठीक, अब यहां पर क्या हुआ, यहां पे रख दो टेन inverse तिरसठ बटे सोलह को जब बदला तो कितना आया था, तिरसठ बटे सोलह, अच्छा ये ये पांच बटे तेरह को बदला था तो पांच बटे बारह आया, प्लस टेन inverse, इसको बदला तो हमारे पास तीन बटे पांच को तो चार बटे तीन आया। Tan inverse x plus y का फार्मूला है sir, tan inverse x plus y बटे one minus x into y, चार बटे तीन है भाई। ठीक, राइटिंग बहुत खराब है भाई, चार बटे तीन, तो ये आ गया टेन inverse बारह तिया छत्तीस तो पांच तिया पंद्रह और बारह चौको अड़तालीस बटे में आ गया छत्तीस, वन माइनस पांच चौको बीस, बारह तिया छत्तीस, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन inverse अड़तालीस पंद्रह तिरसठ बटे छत्तीस, ये हमारे पास हो जाएगा छत्तीस माइनस बीस मतलब कि सोलह बटे सोलह बटे छत्तीस, छत्तीस से छत्तीस का काम खत्म, ये हमारे पास आ गया टेन inverse तिरसठ बटे सोलह। क्या यही लाना था? यही तो लाना था, तिरसठ बटे सोलह, that's your R H S, left L H S, simple answer आ जाएगा। आप दूसरे तरीके से चाहना, तुम्हारा मन करे, आपकी इच्छा हो, आपकी जिज्ञासा हो, आपकी किसी भी प्रकार की इच्छा हो, तो आप आराम से इसको क्या करना, साइन को कॉस में बदलना, कॉस से आंसर ला के फिर टेन में बदलना, वो भी आ जाएगा। मुझे टेन से आसान इस वजह से लगता है, फार्मूला सिंपल है, बहुत बार यूज करना पड़ता है, इसलिए बहुत आसान सा लगता है। ठीक है, पाइथागोरस पर में एकदम आसान है, साइन को कॉस में बदल सकते हो, कॉस को टेन में बदल सकते हो, टेन को सेक में, आराम से बदलते हो। अब एक क्वेश्चन हम वो कर सकते हैं, जो बारहवां क्वेश्चन एक पीछे नहीं छोड़ दिया था हमने, वो बीच में पता नहीं कहाँ से ले लिया था, वो इसके बाद होना चाहिए था वो क्वेश्चन। एक क्वेश्चन हमने छोड़ा था पीछे, बारहवां नंबर कहाँ पे गया, टू पॉइंट टू का था वो, ये क्वेश्चन पता नहीं कहां से यहां पे आ गया था, ये बारहवां नंबर क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था यार, वहां पे यहां पता नहीं कहां से आ गया था, बीच में कहीं से मिसप्रिंट हो गया था, आगे लेना चाहिए था मुझे, वो पीपीटी बनाते टाइम हुआ होगा, कोई नहीं। अब ये तुम्हें पता है, तुम्हें अब क्या दिख रहा है कि यहां पर टेन है, अगर हम अंदर टेन inverse बना ले तो टेन से टेन inverse हट के हमारे पास आंसर जो होगा वो हमारे पास निकल आएगा। अरे यहाँ पे टेन inverse है, अंदर टेन बनाते हैं तो भी टेन से टेन हट जाता है, टेन और टेन inverse है तो भी कोई दिक्कत नहीं कि यहाँ पे टेन है, यहाँ पे टेन inverse बन जाएगा तो टेन टेन inverse एक्स बराबर एक्स हो जाएगा। बस टेन की हमारे पास रेंज में होनी चाहिए वैल्यू। तो करते हैं ना इसको, साइन को हमें क्या करना पड़ेगा, टेन में बदलना पड़ेगा, कॉट को टेन में बदलने में कोई दिक्कत नहीं कि कॉट inverse को इसको वैल्यू बदल दो तो ये टेन में बदल जाएगा, सीधी बात है, क्योंकि हमारे पास टेन बराबर क्या होता है, लाल बटे कक्का से लंब बटे आधार, और कॉट बराबर आधार बटे लंब, तो ये लंब और आधार दिया गया है, ये आधार बटे लंब हो जाएगा। ठीक, इसको सॉल्व करते हैं, अच्छा क्वेश्चन है इसलिए कर लेते हैं इसे भी, एक और प्रैक्टिस हो जाएगी। हमें दिया है साइन inverse तीन बटे पांच, ठीक। अब अगर इसे हमें टेन में बदलना है, अब ये तीन और पांच का कॉम्बिनेशन क्या होता है तुम्हें पता है कि चार होता है। अगर हमारे पास लंब तीन है, पांच ये है, तो आधार हमारे पास क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। इसको हम टेन में डायरेक्टली लिखते हैं लंब बटे आधार, तो ये क्या आ जाएगा लंब बटे आधार से, ये सर हो जाएगा लंब हमारे पास है तीन, आधार है चार। ठीक, ऐसे ही तुम्हारे पास एक लिखा है कॉट inverse तीन बटे दो, इसको अगर तुम्हें टेन में बदलना है तो आराम से बदल सकते हैं, ये हो जाएगा टेन inverse दो बटे तीन। अरे टेन ये कॉट आपस में उल्टे होते हैं, कोई दिक्कत नहीं, तो क्या हो जाएगा दो बटे तीन। अब अंदर रख दो वैल्यू, क्या हो जाएगा टेन ब्रैकेट में हो जाएगा टेन inverse, क्या है टेन inverse तीन बटे चार प्लस का टेन inverse दो बटे तीन। अब tan inverse x plus y का फार्मूला लगा दो अंदर, tan inverse x plus y क्या हो जाएगा टेन inverse तीन बटे चार प्लस दो बटे तीन बटे का हो जाएगा वन माइनस तीन बटे चार गुणे दो बटे तीन। ठीक, यही तो हो जाएगा, एक ब्रैकेट और लगा दो, तो ये हो गया टेन टेन inverse ब्रैकेट में देखो चार तिया बारह, तीन त्रिका नौ और चार दूना आठ और बटे में चार तिया बारह, नीचे क्या हो जाएगा बारह माइनस का बारह माइनस तीन दूना छः और बटे का बारह चार तिया। ठीक, बारह से बारह का काम खत्म, ये हमारे पास कितना आ जाएगा टेन, नौ और आठ हो जाएगा सत्रह। ठीक, बारह से बारह खत्म ही हो गया, बारह माइनस छः हो जाएगा छः। ठीक, ब्रैकेट में टेन भी तो था, टेन भी लिख लो भाई, टेन टेन inverse क्या आ जाएगा नौ आठ सत्रह बटे छः, सत्रह बटे छः इसका राइट आंसर हो जाएगा। टेन से टेन का काम खत्म, तो सत्रह बटे छः is the right answer.
क्लियर। तो इस प्रकार का क्वेश्चन यहां पर भी ऐसे में फॉर्मेट भी बन सकता है कि डायरेक्ट आप इससे बदलवाएगा। अब एक तरीका आपको ये लगता कि नहीं, इसको भी वैसे ही कर सकते हैं, कॉट को हम फिर साइन में बदलें, फिर साइन inverse एक्स वाई लगाएं, फिर साइन को टेन में बदलें, कितना लंबा हो जाएगा। क्यों फर्जी काम करेंगे, इतना तो सीख ही लिया है ना कि बाहर टेन है तो इसको टेन बनाओ ना, साइन को भी टेन बनाओ, कॉट को भी टेन बनाओ, आराम से टेन से टेन का काम खत्म। क्यों हम साइन कॉस में पढ़े जाके, तो जबरदस्ती साइन कॉस में हमें नहीं जाना। मैं ज्यादा फार्मूले इसी वजह से नहीं बढ़ाना चाहता कि ऑलरेडी आपके पास इतने सारे फार्मूले हैं, हर चैप्टर्स में लगातार इतने इतने से फार्मूले हैं, तो कम से कम फार्मूलों में काम चल जाए जिससे हमारा लॉजिक क्लियर हो, हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो, तो हम क्वेश्चन लगा के आएंगे। फार्मूला भूल भी गए तो भी हम फार्मूला निकाल लेंगे कि कैसे क्या होना है, तो आप उसी पैटर्न से क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे। कर लोगे ना सारे लोग, कोई डाउट तो नहीं भाई? अच्छा सबको क्लियर है यहाँ तक, किसी को कोई समस्या तो नहीं लग रही भाई? अजीब सा तो नहीं कुछ लग रहा है कि क्या ही चल रहा है? आसान आसान से क्वेश्चन है, बस एक बार समझ लो, पूरा फील करके तुम लगातार देखते रहो लेक्चर, सारे क्वेश्चन पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, बहुत आसान चैप्टर से रिवाइज हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं आगे। अब लास्ट का थोड़ा सा पार्ट बचा है, मैक्सिमम हम लोगों ने फिनिश कर लिया है। अभी हमने इसका यूज नहीं किया, इसका यूज और सिखा देते हैं भाई। टेबल सर ली तो है, टेबल का रेंज पर आधारित कैसे क्वेश्चन बनते हैं उनका पार्ट देख लेते हैं। वो विविध में भी दिए गए थे क्वेश्चन, बहुत प्यारे क्वेश्चन उस पर बनते हैं। यहां तक हो गया, हम लोग साइन टेन खत्म कर लिया हम लोगों ने। अभी ये दो क्वेश्चन अच्छा इस प्रकार के बाकी सरल करने के बाकी हल करने वाले, और फिर हम लोग ये वाले क्वेश्चन देखेंगे जिसमें रेंज का उपयोग होना, ये हुआ ये हुआ, इस प्रकार के जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन तो आएगा ही, एक मार्क्स में आएगा, कभी कभी दो मार्क्स में भी बनता है, लेकिन सिंपल क्वेश्चन आप आराम से आपको मिलेगा एक मार्क्स में। ठीक है, ये दो क्वेश्चन और करते हैं जिसमें हमें समीकरण को हल करना है। बहुत प्यारे क्वेश्चन, समीकरण को हल करना है, किसी भी चीज को हल करना, समीकरण को हल करना मतलब उसका मान निकालना। यहां पर अननोन क्या है, एक्स, उसी की वैल्यू निकालना होगा। कैसे करना है इस क्वेश्चन को, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, देखो देखते हैं। इस क्वेश्चन में तुम देखो तो क्या लिखा है, टू टेन inverse ब्रैकेट में कॉस एक्स है, फिर tan inverse two cosec x है। अगर यहां पर ये टू ना होता, समझो कोशिश करो, टू अगर ये ना होता तो टेन inverse से टेन inverse को समझ लेते, सीधा इसको सॉल्व कर लेते, एक्स की वैल्यू निकाल लेते, क्योंकि टेन inverse से टेन inverse हट जाता, कट जाता नहीं बोलते, उसको हटा देते हैं सिंपल सा कि टेन inverse से टेन inverse हट गया। ठीक है, लेकिन टू टेन inverse है तो टू ये गड़बड़ कर रहा है, तो टू टेन inverse एक्स का एक फार्मूला पड़ा है टेन inverse के पदों में, पढ़ा है ना हम लोगों ने, कहां गया पढ़ा है भाई, कहां, ये टू टेन inverse एक्स का टेन के पदों में ये फार्मूला होता है, tan inverse two x upon one minus x square. तो बस यही वाला फार्मूला यहां पर यूज करेंगे। फार्मूला लगाओ, टू टेन inverse एक्स का सर फार्मूला होता है टू टेन inverse एक्स का फार्मूला होता है tan inverse two x, x की जगह पर यहां पर पूरा कॉस एक्स है तो कॉस एक्स रख लो, कोई दिक्कत नहीं, और one minus cos square x हो जाएगा। एक्स की जगह पर जो है उसकी जगह हमने वो रख दिया, बराबर हो गया tan inverse two cosec x, ठीक। टेन inverse से टेन inverse हट गया, क्या बचा two cos x, one minus cos square x हो गया हमारे पास sine square x. Two upon cosec x को हम लिख सकते हैं one upon sine x, sine x से एक साइन एक्स का काम खत्म, कॉसेक एक्स को वन अपान साइन एक्स लिख दिया, ठीक। अब क्या बचा, टू से टू का काम खत्म, क्या बचा यहां पर cos x upon sine x बराबर आ गया वन, क्योंकि ये भी इधर से कट, ये इससे कट गया, ये इससे कट गया, ये हो गया कॉट एक्स, कॉट एक्स बराबर वन, एक्स बराबर आ गया पाई बाई फोर, आ गया ना पाई बाई फोर। आपको पता है कि 45 डिग्री की वैल्यू हमारे पास पाई बाई फोर की वैल्यू जो होती है वो हमारे पास कॉट में वन होती है, चाहे टेन में हो चाहे कॉट में, दोनों में वैल्यू वन होती है। सीधे आंसर क्या हो जाएगा पाई बाई फोर। अच्छा क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन कंफ्यूज करते हैं कभी कभी कि कैसे हमें फॉलो करना है। पैटर्न याद रखो, क्वेश्चन आसान है, ठीक है। चले आगे, ऐसे सेम फॉर्मेट का एक और क्वेश्चन है हमारे पास, ये वाला, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, most important question, star mark करो इसे, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है। हमें इसमें भी x का मान निकालना है। इस क्वेश्चन को करने के दो तीन तरीके हैं, अच्छे अच्छे तरीके हैं, दो तीन तरीके, लेकिन हम एकदम डिफरेंट तरीके से करेंगे। जो सबसे आसान तरीका है, बस एक वैल्यू में एज्यूम करेंगे, आराम से पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। एक तरीका तो ये है, देखो क्या तरीका है। एक तरीका तो ये है कि आप साइन inverse जैसे यहाँ पे लिखा है, जैसे ये लिखा है कि साइन inverse यहाँ पे लिखा है वन माइनस एक्स, आप इस वालों को उस साइड ले गए, या चाहे इसको भी इस साइड ले जा सकते हो, चाहे इसको भी इस साइड ले जा, किसी को भी एक को उस साइड ले गए, पाई बाई टू प्लस को टू साइन inverse एक्स, किसी को भी ले जा सकते थे, इसको भी ले जा सकते थे उस साइड। अब तुम यहां पर क्या करते, यहां पर आप क्या करोगे, अब इसको उस साइड भेजोगे तो वन माइनस एक्स है, ये हो जाएगा साइन, और फिर बचेगा पाई बाई टू प्लस का टू साइन inverse एक्स। तो साइन 90 प्लस थीटा आपके पास क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा, और ये हमारे पास आ जाएगा टू साइन inverse एक्स। और फिर हम कॉस टू थीटा के फार्मूले से इसको फिर कॉस के पदों वाला फार्मूला खोलते, कॉस से कॉस को कैंसिल करते, एक्स में एक इक्वेशन बनती, स्क्वायर बनेगी, द्विघात बनेगी। अब ऐसा जब इसको अंदर हल करोगे तो हमारे पास एक द्विघात समीकरण बनता, और उससे हम x की दो वैल्यू निकालते, फिर हम किसी वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करते। एक तो तरीका ये है, चाहे इसको उधर ले जाओ चाहे इसको इधर ले जाओ, यही काम करना है दोनों में। मुझे लगता है कि ये तरीका तो ठीक है, ये तो एक है ही तरीका, मैंने शायद कराया भी है पिछले बार जब हमने डिटेल में लेक्चर कराया था, और आपने भी हो सकता पढ़ा हो। दूसरा तरीका एक ये हो सकता है कि इस क्वेश्चन में तुम सिंपल x की जगह अगर साइन थीटा मान लो, साइन क्यों माने, क्योंकि यहाँ पे भी साइन से साइन से साइन हट जाएगा, यहाँ पर भी अंदर साइन ना साइन कुछ हटेगा। x बराबर अगर हम साइन थीटा मान ले, माना x बराबर साइन थीटा, ठीक, रखो यहाँ पर, हमने रखा sine inverse one minus sine theta minus two sine inverse sine theta बराबर का पाई बटे दो। स्टार्ट करते हैं, ठीक। बात समझो, इसको ऐसे रहने दो, sine inverse one minus sine theta, sine से साइन का काम खत्म, माइनस का टू थीटा बचेगा, बराबर हो गया पाई बटे दो, ठीक। साइन से साइन का काम खत्म कर दिया, टू थीटा बचा, टू थीटा उस साइड ले जाओ तो ये हो जाएगा sine inverse one minus sine theta, two theta उस साइड ले गए तो पाई बाई टू माइनस का है उधर गया प्लस का हो गया टू थीटा, साइन को उस साइड ले गए तो ये हो गया one minus sine theta sine pi by two plus का टू थीटा, ठीक। साइन को उस साइड ले गए। अब क्या करोगे, देखना कितना प्यार से क्वेश्चन हो जाएगा। वन माइनस साइन थीटा हो गया ये, sine pi by sine ninety plus theta, sine ninety plus theta क्या होता है, कॉस थीटा, तो सिंपल ही आ जाएगा सर कॉस टू थीटा आ जाएगा ना। Sine ninety plus two theta हमारे पास क्या हो गया sir, sir sine ninety plus theta हो गया हमारे पास कॉस टू थीटा, क्योंकि सेकंड चतुर्थांश है, सेकंड में हमारे पास देखते हैं, देखो सेकंड चतुर्थांश है, सेकंड में हमारे पास साइन पॉजिटिव रहता है तो sine ninety plus theta cos theta हो गया, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो यहां से हमने क्या किया, फार्मूला लगाया, कौन सा, साइन के पदों वाला। कॉस टू थीटा का साइन के पदों में फार्मूला है हमारे पास one minus two sine square theta, ये फार्मूला लगाया। वन से वन का काम खत्म, इसको इधर ले आओ तो ये हो गया two sine square theta minus का साइन थीटा बराबर का जीरो। यहां से हमारे पास दो वैल्यू आ जाएंगे, आप आराम से आपने साइन थीटा कॉमन लिया तो ये बच गया टू साइन थीटा माइनस का वन इक्वल टू जीरो। एक बार हमने sine theta equal to zero किया, ठीक, तो sine theta equal to zero किया तो यहां से हमें पता है कि साइन थीटा अगर हम जीरो करेंगे तो साइन थीटा बराबर हमारे पास क्या है, एक्स, इसकी जगह एक्स रखा, मतलब एक्स बराबर हमारे पास एक वैल्यू आ गई जीरो। दूसरी वैल्यू एक बार हमने क्या किया, टू साइन थीटा माइनस का वन इक्वल टू जीरो किया तो दूसरी वैल्यू क्या आ गई, साइन थीटा बराबर वन बाई टू, मतलब एक्स की वैल्यू आ गई वन बाई टू, क्योंकि साइन थीटा को हमने यहाँ पर एक्स मान लिया, एक्स बराबर हमने साइन थीटा रखा ना था तो हमने एक्स रख लिया क्योंकि एक्स की वैल्यू ही हमें ज्ञात करनी है। सबसे पहले दिमाग में यही आएगा, आप देखना, सबसे पहले दिमाग में यही आएगा कि सर एक्स के दो मान आ गए, कौन कौन से, जीरो और वन बाई टू। हम तुरंत हमें सर ऑप्शन में दिख रहा है कि sir zero one by two answer है, डायरेक्ट हम आंसर मार के आगे बढ़ जाएंगे, यही तो करेंगे। हमने सिंपल क्या किया क्वेश्चन में, अभी लास्ट कंक्लूजन बाकी है, एक्स बराबर साइन थीटा रख दिया और इसको सॉल्व किया, सीधा साइन थीटा रखा, यहाँ पे साइन थीटा रखा, साइन ये टू थीटा साइन साइन खत्म हो गया, टू थीटा उधर ले गए, साइन को उधर ले गए तो pi by two ninety plus theta हो गया, ये कॉस टू थीटा हो गया, इसको साइन के पदों में खोला क्योंकि साइन की वैल्यू निकालेंगे, वही साइन ही, क्योंकि साइन को ही हमने एक्स, एक्स को ही हमने साइन, साइन को हमने जो हमारे पास एक्स दिया गया था उसको ही हमने साइन के पदों में बदला है, मतलब हमें एक्स की वैल्यू निकालनी, इसलिए हमने एक्स के पदों में बदल लिया, कोई दिक्कत नहीं, एक्स का मान हमने निकाल लिया, आंसर दिखा zero one by two, answer मार के आगे बढ़ जाएंगे। लास्ट कंक्लूजन ये बाकी है, क्या देखो दोनों वैल्यू दोनों संतुष्ट कर रही हैं, क्योंकि ये एक्स के मान है, हल है इस समीकरण के, अगर हल है तो इसको संतुष्ट करेंगे। आप रखो एक बार आपने क्या रखा, साइन की जगह एक्स की जगह पर पहले जीरो रखा है तो जीरो रखो, sine inverse one minus zero और ये हो जाएगा टू साइन inverse एक्स है ये तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे केवल बचेगा साइन inverse वन, ये तो जीरो ही हो जाएगा, ठीक है। Sine inverse zero, sine zero की value zero, sine inverse one की वैल्यू पाई बाई टू, तो ये तो सही है, पाई बाई टू आ रहा है, राइट हैंड साइड को सब संतुष्ट कर रहा है, मतलब zero is the right answer, ठीक। क्या वन बाई टू भी संतुष्ट कर रहा है? देखो sine inverse one minus one by two, two sine inverse one by two, left hand side में सिर्फ एक्स की जगह वन बाई टू रखा है, ये हो जाएगा sine inverse one by two minus two sine inverse one by two. Sine inverse one by two किसकी वैल्यू होती है, तीस डिग्री की, मतलब पाई बटे छह माइनस का टू, ये भी हो जाएगा पाई बटे छह, ये कट जाएगा पाई बटे तीन। इसको एलसीएम लोगे माइनस का पाई बटे छह आ जाएगा, छह और तीन में एलसीएम ले लो, माइनस का पाई बटे छह आएगा, जबकि इधर पाई बटे दो लाना है, और इसको एलसीएम लेने पर माइनस का पाई बटे छह आ रहा है, मतलब कि वन बाई टू संतुष्ट नहीं कर रहा है। आप क्या लिखोगे यहाँ पर, आंसर हमारा कौन सा सही होगा, आंसर हमारा ए नहीं यहाँ पर राइट होगा भाई। कोई ए मार के तुम्हें दिखे कि सर वन बाई टू आ गया, जीरो आ गया, आंसर मार के आगे बढ़ जाए, वहीं पे गलती कर दोगे, आंसर केवल सी राइट है इसका जीरो, तो C is the right option. इसी वजह से ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। आप यहाँ पर लिखोगे चूंकि यक्स, यक्स बराबर वन बाई टू समीकरण को संतुष्ट नहीं करेगा, समीकरण को संतुष्ट नहीं करता है, या आप दिखा भी सकते हो नीचे, अतः x बराबर जीरो समीकरण का हल है। यहां पर तो ये ऑप्शन टाइप में क्वेश्चन में दिया गया है, ऑप्शन में नहीं आएगा जब भी क्वेश्चन आएगा, तीन मार्क्स से कम में ये क्वेश्चन नहीं आएगा, क्योंकि बहुत प्यारा क्वेश्चन है और मजेदार क्वेश्चन है। तो जब भी x की कोई, हम इस वजह से क्वेश्चन कराएं कि देखो यहां पर x की जो वैल्यू निकाली वही इसको संतुष्ट कर रही है, आप x की जगह पाई बाई फोर रखोगे संतुष्ट करेगी दोनों जगह, वही आंसर एक ही। लेकिन यहां पर एक डिफरेंट केस बनता है कि आप अगर समीकरण हल करने को आया है और x की दो वैल्यू आ रही है तो उनको संतुष्ट करा के एक बार चेक कर लेना कि ऐसा है, तब आप आगे आंसर उसका लिखना। क्योंकि आप अगर मान लो ऑप्शन में नहीं आया है, कोई बात नहीं, तो आप यहां पर छोड़ाओगे कि यह हल है, हो सकता है वो आधा मार्क्स काट दे इस वजह से कि यहाँ पर आधा क्या वो एक भी काट सकता है कि ये तुमने दोनों हल कैसे लिख दिए, ये इसी एक ही हल को लिखना था, स्टेप के मार्क्स मिलेंगे फिर पूरे मार्क्स नहीं मिलेंगे। इसलिए ये बात याद रखना, आप उसको रख कर संतुष्ट करा के एक बार चेक कर लेना, क्रॉस चेक कर लेना कि हाँ ये हल है या नहीं, क्योंकि समीकरण के हल है मतलब कि संतुष्ट करेंगे, सीधी बात है यार, ठीक है। तो ये बहुत प्यारे क्वेश्चन थे दोनों, इस वजह से मैंने ये दोनों करा दिए। अब आगे बात करते हैं, अब हमारे पास बचते हैं सिर्फ रेंज पर आधारित कुछ क्वेश्चंस। रेंज पर आधारित कुछ क्वेश्चन मैं अपने मन से भी लिखता हूं यहां पर, जैसे दसवां और ग्यारहवां तो है ही, मैं अपने मन से एक क्वेश्चन लिख रहा हूं। देखो फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन है साइन inverse क्वेश्चन है हमारे पास sine inverse sine pi by six, ठीक। एक है हमारे पास tan inverse tan pi by four, ठीक। ये हमारे पास क्वेश्चन है। मान लिया कि हमारे पास दो क्वेश्चन और हैं साइन inverse, दसवां ग्यारहवां छोड़ने से पहले इनको पहले करते हैं। हमारे पास एक क्वेश्चन है sine inverse sine pi by six tan inverse tan pi by four. हमें पता है कि जो साइन की रेंज होती है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होती है, ठीक। टेन की भी रेंज यही लगभग है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, सिर्फ छोटे ब्रैकेट के अंदर होती है, बाकी चीज सेम रहती है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू रहती है। ये पाई बाई सिक्स जो वैल्यू है वो इसी रेंज के अंदर की है, तो डायरेक्ट साइन से साइन हट के आंसर पाई बाई सिक्स हो जाएगा। यहाँ भी पाई बाई फोर जो वैल्यू है वो इसी रेंज के अंदर की है, वो हमारे पास डायरेक्ट कैंसिल होकर टेन से टेन सीधे पाई बाई फोर इसका आंसर हो जाएगा। मतलब ये है कि जो साइन जो टेन के जैसे अंदर जो लिखा है, ये जो जो लिखा है ये तभी टेन को हटाएगा जब इसके अंदर की जो वैल्यू होगी वो इस रेंज के अंदर हो। ये साइन से साइन तभी हटेगा जब ये साइन के अंदर जो ये वैल्यू लिखी होगी वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के रेंज के अंदर की वैल्यू। अगर रेंज के अंदर की वैल्यू है तो आप डायरेक्टली ऐसे हटा सकते हो, जैसे मैंने ये हटा दिया कि यहां से पाई बाई सिक्स हो जाएगा, ये टेन से टेन हट के पाई बाई फोर हो जाएगा। क्या यहां पर हम हटा सकते हैं? यहां पर देखो, अब इससे इसको हटाओगे तो ये क्या आएगा, two pi by three. Two pi by three मतलब समझ रहे हो कितनी वैल्यू हो गई, अस्सी, एक सौ अस्सी रखोगे पाई की जगह तो कितना हो जाएगा, तीछा कटा रहा मतलब एक सौ बीस डिग्री आ जाएगा करीब। और ये कितनी होती है, माइनस नाइनटी से प्लस नाइनटी, ये कितनी होती है, ये हमारे पास माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होती है, माइनस नाइनटी से प्लस नाइनटी होती है, सिंपल। तो ये रेंज के बाहर चली गई ना, तो इस केस में तुम डायरेक्टली नहीं हटा सकते। टेन से टेन हटाओगे three by by four, pi by two से बड़ी हो गई वैल्यू, नहीं हटेगी डायरेक्टली। तो ऐसे केस में हमें रेंज निकालने को जब आएगा तो हमें कैसे करना उसी की मैं बता रहा हूं। अगर डायरेक्ट है तो तुम हटा के डायरेक्ट आंसर लिख देना, कभी कभी हो सकता है डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाए ऐसे sine inverse sine pi by six direct pi by six लिख के आगे बढ़ जाना, आंसर हो जाएगा। लेकिन जब डायरेक्ट नहीं होगी, मान लो कभी रेंज से बाहर की वैल्यू दी है तो आपको कैसे करना है वो मैं थोड़ा सा बता देता हूं। उसको इसमें हमें तोड़ना पड़ता है अंदर की वैल्यू को। आप देखो क्या करोगे, यहाँ पे sine inverse sine two pi by three को हम तोड़ लेते हैं, इस क्रम में तोड़ लेते हैं। देखो टू पाई बाई थ्री हमारे पास कहां होगा, बात समझो, 120 डिग्री है, ये जीरो डिग्री है, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास पाई बाई टू है, ये पाई है, ये हमारे पास सेकेंड चतुर्थांश में होगा। टू पाई बाई थ्री कहां होगा, 120 डिग्री सेकेंड चतुर्थांश में। जबकि हमें पता है कि जो साइन जो रेंज होती है वो पाई बाई टू से माइनस पाई बाई टू होती है, मतलब इस तरफ ऐसे ऐसे होती है, यहाँ पे होती है, या तो इस चतुर्थांश में आ जाए या इस चतुर्थांश में आ जाए। तो पाई बाई टू से माइनस पाई बाई टू के बीच रेंज होती है, तो क्या करते हैं इसको हम इसकी रेंज में लाते हैं, इसको यहां यहां से इस चतुर्थांश से इस चतुर्थांश में लाना है, तो पाई से माइनस कर लो सिंपल। आप इसको क्या करो, pi minus pi by three कर लो। जैसे ही आप पाई से माइनस करोगे, अब आपको पता है कि यहां से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री पाई माइनस का पाई बाई थ्री, ये तो हो जाएगा थ्री पाई माइनस पाई मतलब कि टू पाई बाई थ्री आ जाए। अब साइन से साइन को तुम आराम से समझ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो साइन एक सौ अस्सी अंश माइनस थीटा क्या हो जाएगा सर, साइन एक सौ अस्सी अंश माइनस थीटा, साइन एक सौ अस्सी अंश माइनस थीटा मतलब कि सेकंड चतुर्थांश पॉजिटिव रहता है साइन, तो सिंपल आ जाएगा साइन पाई बाई थ्री।
ठीक, अब साइन से साइन का काम खत्म, सीधा पाई बाई थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर बात, सभी को बात समझ में आई कि कैसे क्या हो रहा है? कि यहां पर हम क्या करेंगे, इस प्रकार के क्वेश्चन में हमें पहले तोड़ना पड़ेगा, साइन को उसकी रेंज में लाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, हमने क्या किया, sine inverse sine pi minus pi by three किया, साइन से साइन को समझ लिया, पाई बाई थ्री इसका राइट आंसर हो गया। ऐसे ही आप टेन की बात कर लेते हैं, tan inverse tan three pi by four. ठीक, अब इसको देखो टेन inverse, इसको भी हम लिख सकते हैं टेन पाई। अब ये हमें पता है थ्री पाई बाई फोर का मतलब कितना होता है, देखो समझो, पाई की जगह 180 रखो तुम, पाई की जगह तुम 180 रखोगे, चार से काटोगे, चार चौको सोलह पैंतालीस, पैंतालीस दिया कितना हो जाएगा, तीन चौको बारह, एक सौ पैंतीस डिग्री करीब, मतलब कि यहाँ पे आएगा सेकंड चतुर्थांश में, सेकंड में आएगा। और सेकंड में अगर आएगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें पता है इसकी भी रेंज यहाँ से फर्स्ट से इधर ही होती है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होती है। ठीक, तो आपको इसको फिर से पाई के साथ में तोड़ना पड़ेगा, तो आप इसको तोड़ लो, tan pi minus pi by four. अब भाई त्रिकोणमिति याद रखना यार कि साइन एक सौ अस्सी अंश माइनस थीटा साइन थीटा होता है, याद है ना। पाई पे कोई वैल्यू नहीं चेंज होती, इसीलिए साइन को पाई के साथ ही बदलते हैं, या टेन को भी पाई के साथ बदलेंगे, सभी को पाई के साथ ही इसी वजह से बदलते हैं। हम पाई बाई टू के साथ भी बदल सकते हैं, लेकिन फिर वहां वैल्यू चेंज होगी, फिर कॉस को फिर साइन बदलो, काम बढ़ेगा। ऐसा नहीं है, उसके पीछे लॉजिक है कि आप अगर यहाँ पे पाई बाई टू से बदलोगे तो आगे काम बढ़ेगा ना आपका, फिर वो कॉस में बदलेगा, फिर हमें कॉस से साइन नहीं कैंसिल होगा, कॉस को फिर साइन में बदलो, फिर आंसर आएगा, आंसर वही आएगा। हम पाई में इस वजह से तोड़ते हैं क्योंकि उस पर वैल्यू भी नहीं चेंज होती है, वही सेम वैल्यू रहती है और उससे हमारा ये आमने सामने वाला काम खत्म हो जाता है, सिंपल। ठीक है, अब एक सौ अस्सी अंश माइनस थीटा साइन थीटा होता है, टेन एक सौ अस्सी अंश माइनस थीटा मतलब कि सेकंड चतुर्थांश, एक सौ अस्सी से कुछ माइनस कर रहे हैं, सेकंड चतुर्थांश में जा रहे हैं, और सेकंड चतुर्थांश में टेन कैसा रहता है, निगेटिव। अब यहां पर क्या हो जाएगा, टेन inverse टेन माइनस का पाई बाई फोर हो जाएगा। ये बात तो पता है ना कि टेन एक सौ अस्सी अंश माइनस थीटा माइनस का टेन थीटा हो जाएगा, हमारे पास पता है। तो यहां से क्या हो जाएगा, टेन से टेन को खत्म कर लो, माइनस पाई बाई फोर। ठीक, तो माइनस पाई बाई फोर इसका आंसर हो जाएगा। अरे माइनस टेन थीटा लिखो चाहे टेन के अंदर माइनस कर लो, बात अलग ही है, क्योंकि हमें पता है कि अगर हम इसको वैसे माइनस टेन थीटा लिखा है, इसको हम टेन माइनस थीटा भी लिख सकते हैं, क्योंकि टेन माइनस थीटा माइनस बाहर कर देता है। दोनों बातों का मतलब सेम है, उसके लिए ना कंफ्यूज होना भाई कोई। ठीक है, चले आगे। बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन है, तभी मैंने वही क्वेश्चन लिए जिसमें बदलना पड़ रहा है तुम्हें। आसान वाले तो आप कर ही लोगे कि अगर डायरेक्ट लिखा है कि tan inverse pi by three है तो आप डायरेक्ट लिख ही लोगे कि सर ये पाई बाई थ्री आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, सिंपल। ठीक है, या टेन के साथ मतलब पाई बाई थ्री है, tan inverse tan pi by three है। तो आप एक और क्वेश्चन करते हैं, तेरहवां क्वेश्चन अंतिम क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है ये अपना आज की One Shot का मैंने सारे प्रकार के क्वेश्चंस आपको करा दिए हैं, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विविध का क्वेश्चन है। अब यहाँ पर देखो कॉस के साथ कॉस सेवन पाई बाई सिक्स है। सेवन पाई बाई सिक्स का मतलब समझ रहे हो, अगर आप पाई की वैल्यू रखते हो, मैं एकदम बेसिक से बता रहा हूँ कि मतलब हम पाई की वैल्यू रख के भी दिखा रहे हैं आपको कि यहाँ पर तुमने पाई रखा, छह त्रिक अठारह मतलब कि सात त्रिक दो सौ दस डिग्री निकला। जबकि कॉस की रेंज क्या होती है, जीरो से पाई, याद है ना, कहाँ है कॉस की रेंज, पहला पेज कहाँ है भाई, जीरो से पाई, बहुत पेज हो गए हम लोग, जीरो से पाई, ये जीरो से पाई होती है। अब जीरो से पाई अगर होती है कॉस की रेंज हमारे पास, तो जीरो से पाई के बीच की ही वैल्यू लाओगे ना, तभी तो ये इसका आंसर आएगा। अगर कॉस के अंदर कोई वैल्यू लिखी कॉस inverse के अंदर, तो ये रेंज में होनी चाहिए यार, सीधी बात है, तभी आंसर निकलेगा। अब ये 200 डिग्री से 180 ज्यादा है तो 180 से कम मिलाना पड़ेगा, इसको बदलते कैसे बदला जाएगा, देखो cos inverse cos seven pi by six, seven pi by six को हम लिख सकते हैं pi plus pi by six. ये आपको तोड़ना आना चाहिए थोड़ा सा कि छह कम छह एक सात पाई बटे छह हो जाएगा। यहाँ अभी तक माइनस लगा रहे थे क्योंकि हमें यहाँ पे टू पाई जो नीचे से एक कम चाहिए था, यहाँ पर भी नीचे से एक कम चाहिए था इसलिए माइनस लगा दिया, three pi by pi by three आ जाएगा। माइनस लगाया क्योंकि फोर पाई से एक पाई कम हो जाएगा। यहाँ पे नीचे से एक ज्यादा चाहिए तो प्लस लगा लो, सिक्स पाई एक plus seven pi by six हो जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पर कहां पर पहुंच गए, 180 प्लस थीटा, मतलब कि है तो थर्ड चतुर्थांश में, दिख रहा है ना कि यहां पर हम दिख रहा है कि सर ये थर्ड चतुर्थांश में है। थर्ड में कॉस क्या होता है, निगेटिव होता है, याद है ना, ए एस टी सी, एकदम भाई बेसिक। आपको पता है कि थर्ड में कॉस निगेटिव होता है, तो यहां पर बन जाएगा sir cos inverse cos minus का पाई बाई सिक्स आ जाएगा अंदर। अब किसी को दिमाग में आ रहा हो कि कॉस से कॉस कैंसिल हुआ, माइनस पाई बाई सिक्स आ गया, माइनस पाई बाई सिक्स कहीं ऑप्शन में नहीं दिया गया है, लेकिन आपको ये भी बात तो पता होगी यार कि कॉस माइनस थीटा जो होता है वो कॉस थीटा के बराबर होता है, सीधी सी बात है। क्या होता है, कॉस के अंदर अगर माइनस थीटा है तो वो प्लस के कॉस थीटा के बराबर होता है। तो यार ये कॉस माइनस थीटा प्लस का लिखो ना, इसको क्या जरूरत है माइनस लिखने की, क्योंकि कॉस के अंदर कोई निगेटिव वैल्यू नहीं होती, inverse नहीं है, ये कॉस है पाई बाई सिक्स, तो आंसर क्या आ जाएगा पाई बाई सिक्स। ठीक, तो पाई बाई सिक्स इसका राइट आंसर है, डी ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा राइट। ठीक कर लोगे भाई इस प्रकार का क्वेश्चन। एक क्वेश्चन मैं एच डब्ल्यू में लिख रहा हूं आपके लिए, कॉस inverse कॉस तेरह पाई बटे बारह, ये क्वेश्चन मैं लिख रहा हूं तुमसे, हाँ ठीक है यही करना जाके, कोई दिक्कत नहीं। तेरह पाई बटे चाहे छह लिख लेते, कोई दिक्कत नहीं है, छह लिखो इसको, तेरह पाई बटे छह, ये एच डब्ल्यू में ट्राई करना, ठीक है।
तेरह पाई बटे छः का है क्वेश्चन, सेम यही क्वेश्चन तुम इसको एच डब्ल्यू में ट्राई करना। आपको पता है कि तेरह पाई बटे छः जो है वो हमारे पास इसकी रेंज से बाहर है, देख रहे हो ना, पाई की जगह तुम एक सौ अस्सी रखोगे टू पाई से भी बड़ा है, एक सौ तो तीन सौ साठ दोबारा चक्कर लगा जाएगा। तो एक बार इसको ट्राई करना जाएगा, सेम फॉर्मेट का क्वेश्चन है, वैसे ही इसको ट्राई करना जाएगा, ठीक है। तो आज हम लोगों ने इतना One Shot अपना कंप्लीट कर लिया है, जिसमें हमने सारे पैटर्न के क्वेश्चंस भाई कर लिए हैं, कुछ भी नहीं छोड़ा है आपके लिए। अगर ये भी आप क्लास पूरी मन से देख लेते हो, स्टार्टिंग से मैंने बेसिक से भी सारी चीज़ें बताई हैं, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो बहुत हवा में चली, सारी धीरे धीरे और बेसिक से ही बताई हैं। और इतना ही अपने सिलेबस में है, इतना ही करके जाना है। इतना भी अगर आप करके जाओगे तो आप पूरे मार्क्स पाओगे, उसके लिए मेरी गारंटी है, ठीक है। तो बहुत प्रॉपर और मन से इस One Shot को कंप्लीट करना। मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि कैसा लगा One Shot, और सारे लोग जरूर मुझे कमेंट करके बताया करो कि One Shot आपको कैसे लग रहे हैं, मतलब आपको कैसे समझ में आ रहे हैं, आपको अच्छे समझ में आ रहे हैं, कोई दिक्कत हो रही है तो वो बता सकते हो। आप पूरा फ्री हैं, आराम से लिखिए, और आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर वहाँ पर बताइए, ठीक है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।